हेलो बच्चों, नमस्कार। मैं सी आर के सर आप लोगों का स्वागत करता हूँ इस अमेजिंग शानदार प्लेटफॉर्म physics wallah पीडब्ल्यू में। तो बच्चों आज हम लोग यहाँ पे काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक, काफ़ी इंटरेस्टिंग अध्याय पढ़ने वाले हैं, त्रिविमीय ज्यामिति, थ्री डायमेंशनल ज्योमेट्री, इसे 3D के नाम से भी जाना जाता है। क्लियर है? तो बिहार बोर्ड के लिए वेक्टर 3, जैसा कि इससे पिछला वीडियो हम लोगों ने वेक्टर पे किया था, तो काफ़ी अच्छा जिस तरह से मैंने आपको वेक्टर करवाया सभी चीज़ उसी तरह से यहाँ भी हम लोग काफ़ी अच्छे से देखने वाले हैं। क्वेश्चन के थ्रू ही हम लोग यहाँ पे कंसेप्ट को भी डिस्कस करते जाऊंगा, तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। जैसा कि हमारा टारगेट है 90 प्लस का, तो उसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला वेक्टर 3D जो आप अगर कंबाइन कर दीजिएगा तो 25 मार्क्स का जो है ना यही है, सिर्फ और सिर्फ इतना मार्क्स उसमें रहेगा क्वेश्चन, 30 मार्क्स तक का भी क्वेश्चन उसमें रह सकता है, बस उसमें आपको सेलेक्ट करिए, आपके पास अब, अब ऑप्शन है। तो अगर आप इस टॉपिक को सिर्फ कर लेते हैं ना वेक्टर 3D को, 3D में से भी आपका 6 से 7 क्वेश्चन आपके ऑब्जेक्टिव में रहेंगे और लॉन्ग आंसर और शॉर्ट आंसर टाइप में भी क्वेश्चन रहेंगे। तो काफी इंटरेस्टिंग चैप्टर है ये आपका और काफी मार्क्स वेटेज वाला चैप्टर है। क्लियर है? तो काफी अच्छे से बिहार बोर्ड के लिए काफी इंपॉर्टेंट भी माना जाएगा, क्योंकि काफी क्वेश्चन इस तरह से आते हैं। वेक्टर 3D अगर आप कर लिए मतलब आपका लाइफ सेट है, मतलब मार्क्स रखा हुआ है। चलिए स्टार्ट हम लोग करते हैं। इस चैप्टर में हम लोग जो देखने वाले हैं त्रिविमीय ज्यामिति थ्री डायमेंशनल ज्योमेट्री में फार्मूला सभी रिवाइज हो जाएंगे, साथ ही साथ आपके जो हमारा गोल है आज का उसमें सारे पीवाईक्यूज जो 10 साल के क्वेश्चन पूछे गए हैं पिछले 10 साल के, वो सभी करेंगे, साथ साथ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी आ सकते हैं उसको भी करने वाले हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि हम लोग यहाँ पे इस अध्याय में क्वेश्चन के थ्रू, क्योंकि लास्ट टाइम में अब हमारे लिए अब इतना टाइम नहीं कि पूरी डिटेल्स वाइज में उसमें हम फोकस भी नहीं करें, हमारा मेन टारगेट क्या है कि 90 प्लस का। तो आपको क्वेश्चन जैसे ही आएगा मैं उसी के थ्रू आपको इसमें क्या कंसेप्ट यूज होने वाला है और पूरी तरह से डिटेल्स ब्रीफ इंट्रोडक्शन में उस चैप्टर पे उस टॉपिक का दे दूंगा। क्लियर है? तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं। अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो एक्स अक्ष का दिक् कोज्या क्या है। तो सबसे पहले तो आपको यह समझना होगा कि दिक् कोज्या होता क्या है। चलिए इसको थोड़ा सा, बहुत अच्छा क्वेश्चन भी इसमें पूरा रहेगा ही रहेगा, है ना। दो क्वेश्चन यहाँ सिर्फ इस दिक् कोज्या और दिक् अनुपात पे रहता है। तो थोड़ा सा मैं यहाँ पे आपको, क्योंकि हम लोग पढ़ने वाले हैं थ्री डायमेंशनल, थोड़ा सा आपको विजुलाइज भी करना होगा, थ्री डायमेंशनल चीजें चलेगी तो थोड़ा सा प्लेन तल क्या होता है, लाइन का इक्वेशन, स्ट्रेट सरल रेखा का इन थ्री में क्या होता है, थोड़ा सा विजुलाइज भी करेंगे। चलिए हम लोग बढ़ते हैं पहले। तो अगर आपको याद होगा थ्री डायमेंशनल में थोड़ा सा मैं आपके लिए यहाँ पे बताना चाहूंगा कि दिक् कोज्या और दिक् अनुपात क्या होता है। चलिए, क्योंकि यहां से क्वेश्चन काफी रहते हैं तो बस छोटा सा इंट्रोडक्शन यहां पे मैं, अगर मान लीजिए ये आपके पास और ये एक चलिए अब अगर मैं बोलूं आपसे कि इसको हमने क्या बोल दिया, एक्स एक्सिस, ये हमारा ओरिजिन मूल बिंदु हो गया, ये हमारा वाई एक्स, और इसको हम लोग मान लेते हैं जेड एक्सिस। तो जेड या एक्स और वाई तो ये होगा, जेड इस तरफ आपकी तरफ है या फिर इनसाइड द बोर्ड इस तरफ अंदर। अब अगर कोई लाइन होता है, मान लीजिए एक लाइन आपने ले लिया, ये लाइन आपने ले लिया, मान लीजिए ये लाइन ले लिया आपने, ये लाइन, ये एक लाइन ले लिया 3D में, मान लीजिए एक लाइन है, समझिएगा इस चीज को कि दिक् कोज्या बोलेंगे किसको। अब ये एक्स एक्सिस का कुछ ना कुछ एंगल बनाएगा, ऑब्वियस मैंने मान लिया अल्फा एंगल बना रहा है, ये वाई एक्सिस के साथ भी कुछ ना कुछ कोण बना रहा होगा जिसको बीटा एंगल बोल दिया, बीटा कोण, और ये जेड एक्सिस के साथ भी कुछ ना कुछ एंगल बनाएगा जिसको हमने गामा बोल दिया। समझ में आया इस तरह से। अब मैं क्या बोल रहा हूं आपको कि अगर आपने ये लाइन है, कोई कोई लाइन है 3D में, अगर ये line X axis positive X axis के साथ, धनात्मक एक्स अक्ष के साथ अगर ये अल्फा एंगल बना रहा है, वाई पॉजिटिव के साथ बीटा एंगल बना रहा है और जेड के साथ ये गामा एंगल बना रहा है, तो इस लाइन का जो दिक् कोज्या या डायरेक्शन कोसाइन जो बोलिएगा, मान लीजिए इसको दिक् कोज्या जिसको मैंने क्या बोला एल एम एन, तो यहां पे एल एम एन क्या है, तो एल जो है ना, अगर आप जो अल्फा एंगल बना रहा है एक्स एक्स के साथ तो कॉस अल्फा, तो कॉस अल्फा के मान को ही हम लोग एल बोलते हैं। एम क्या है, तो यही आपके पास एम क्या है, तो बीटा एंगल किसके साथ बना रहा है, वाई एक्सिस के साथ, तो कॉस बीटा आप ले लीजिएगा, उसका मान जो है उसी को एम बोला जाता है, और एन क्या हो गया, तो कॉस ऑफ गामा। तो अब आपको समझ में आ गया, कोई लाइन रहेगा उसका दिक् कोज्या बोलेगा तो वो कितना एंगल बना रहा है एक्स एक्सिस के साथ, कितना एंगल वाई एक्सिस का, कितना वाई जेड एक्सिस के साथ, उसी का अगर कॉस ले लीजिएगा, कॉस कॉस कॉस, यही इसीलिए इसका दिक् कोज्या, क्योंकि कॉस का ही नाम क्या होता है, कोज्या, हिंदी में कोसाइन को ही कोज्या बोला जाता है। चलिए तो ये तो समझ में आ गया। एक होता है दिक् अनुपात, उसको भी हम लोग दिक् अनुपात में किसी लाइन का इस तरह से। तो अब अगर आपको इस क्वेश्चन में देखिए तो समझ में आ गया, इसमें एक रिलेशन भी होल्ड करता है बहुत ही अच्छा, कि क्या होता है कि L square plus M square plus N square is equals to one होता है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, इस पे काफी हम लोग यूज करेंगे। इसका मतलब यही हो गया ना कि cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma का वैल्यू क्या होता है, तो वन। इसको भी हम लोग ध्यान रखेंगे।
तो काफी इंपॉर्टेंट है इस चीज को, ये रिलेशन को सेटिस्फाई करता। अगर एल एम एन दिक् कोज्या है तो उसका स्क्वायर एम का स्क्वायर प्लस एन का स्क्वायर का सम ऑलवेज वन होगा, तभी उसको दिक् कोज्या बोलेंगे किसी लाइन का। या फिर कॉस अल्फा क्या है तो वो एक्स एक्स का कितना एंगल बना रहा है, कितना कोण, बीटा क्या है तो वाई एक्स के साथ, और गामा क्या है तो जेड एक्स के साथ, उसका स्क्वायर का सम ऑलवेज वन होता है। इस चीज को भी आपको ध्यान रखना है। तो ये तो रहा। अब अगर इस क्वेश्चन को आप ध्यान से देखिएगा तो इसने क्या बोल दिया बताइए, एक्स एक्सिस पे, तो एक्स एक्सिस भी तो एक लाइन ही हुआ ना, एक्स एक्सिस भी, एक्स एक्सिस एक्स एक्सिस के साथ ही कितना बनाएगा, जीरो एंगल बनाएगा, तो कॉस जीरो क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। एक्स एक्सिस वाई के साथ कितना बनाएगा, 90, तो कॉस बीटा कितना आ जाएगा, जीरो हो जाएगा। एक्स एक्सिस जेड एक्सिस के साथ कितना बनाएगा, एक्स एक्सिस मान लीजिए ये और जेड एक्सिस ये, तो इसके साथ अगेन 90 बनाएगा, तो कॉस गामा भी कितना होगा, जीरो, 90 जीरो आ जाएगा। तो इसलिए अब आराम से आप बोल सकते हैं कि एक्स अक्ष का दिक् कोज्या क्या हो जाएगा, तो one comma zero comma zero, यही कॉस अल्फा जो कि अल्फा जीरो होगा क्योंकि एक्स एक्सिस एक्स एक्सिस के साथ ही जीरो बनाएगा, इसलिए ये को ऑप्शन आपका बिल्कुल ट्रू है। अब अगर हम लोग बात करें यहाँ पे वाई एक्स के साथ, अगेन आप समझ गए वाई एक्सिस एक्स एक्सिस कितना एंगल बनाएगा तो जीरो, तो कॉस अल्फा कितना हो जाएगा वहां पे जीरो, लेकिन वाई एक्सिस वाई एक्सिस के साथ ही कितना बनाएगा तो सॉरी वाई एक्सिस एक्स एक्सिस कितना एंगल बनाएगा तो 90, तो कॉस अल्फा कितना हो जाएगा जीरो। तो आराम से समझ सकते हैं वाई एक्स का दिक् कोज्या क्या हो जाएगा तो जीरो कमा वन कमा जीरो, इस तरह से बोल दीजिएगा, बहुत ही सिंपल, आराम से आप समझ गए। जेड एक्सिस सिमिलर वे में तो आपका घो आंसर ट्रू हो जाएगा। बस यही तो समझना है कि जेड एक्सिस एक्स एक्सिस कितना एंगल बनाएगा 90, तो कॉस 90 ले लेना है, पहला वाला कोऑर्डिनेट यहाँ पे एल का काम। फिर वाई के साथ वो भी 90 तो वो भी जीरो हो जाएगा। जेड जेड के साथ कितना एंगल बनाएगा जीरो, यानी कॉस कॉस गामा कितना हो जाएगा इस बार जीरो, यानी कि वन। इस तरह से तो आप घ ऑप्शन ट्रू कर सकते हैं। तो आराम से आपको समझ में आ गया कि हाँ किस तरह से हमें बताना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अब सदिश माइनस जे की दिक् कोज्या क्या हो जाएगी। अब मान लीजिए वेक्टर भी तो एक लाइन की तरह समझ सकते हैं वेक्टर को, तो अगर वो माइनस जे है ना, अगर वो माइनस जे है तो अब इसका क्या होता, अगर जे होता तो zero comma one comma zero होता, माइनस जे है तो zero comma minus one comma zero हो जाएगा। और साथ साथ अगर दिक् कोज्या बोले तो बिल्कुल उस तीनों का सम, स्क्वायर का सम वन होना चाहिए और हो भी रहा है, तो इसलिए को ऑप्शन आप टिक कर दीजिएगा, बहुत ही सिंपल। अगेन चलिए नेक्स्ट, सदिश आई का दिक् कोज्या क्या हो जाएगा, वाई, सदिश वाई का मतलब यही हो गया ना कि एक्स एक्सिस पे यूनिट वेक्टर, वो छोटा सा इकाई वेक्टर, तो एक्स एक्सिस ही हुआ ना, तो बस आपको समझ में आ गया कि हाँ वन जीरो जीरो हो जाएगा इसका दिक् कोज्या। अब अगर नेक्स्ट वाई एक्सिस वाई सदिश वाई की दिक् कोज्या क्या हो जाएगी तो जीरो वन जीरो हो जाएगा। नेक्स्ट के का क्या हो जाएगा तो अगेन zero comma zero comma one हो जाएगा, इस तरह समझ जाइएगा आप। माइनस आई का क्या हो जाएगा तो क ऑप्शन आपका टू हो जाएगा माइनस वन जीरो जीरो। समझ रहे हैं क्या होता है, ऑलरेडी हमने आपको बता दिया फर्स्ट स्टार्टिंग में। माइनस के का क्या हो जाएगा तो ग ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इस तरह से अगेन आप यहां तक समझ सकते थे कि हाँ हमें क्या हो रहा है। अब नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट हमारे पास क्या है तो इसको समझते हैं। तो यहां तक दिक् कोज्या तो आपने समझ, फिर क्वेश्चन भी आएगा, एक दो क्वेश्चन और सामने उसको भी करेंगे। उससे पहले हम लोग यहाँ पे कि वाई जेड तल, वाई जेड प्लेन, तल का मतलब प्लेन, जैसे एक्स वाई प्लेन हुआ, वाई जेड प्लेन हो गया, जेड एक्स प्लेन हो गया, इस तरह से। तो वाई जेड तल का समीकरण क्या होगा? आप याद कीजिए कि अगर मान लीजिए आपके पास इस तरह से है, ये एक्स, ये वाई हो गया और ये आपके पास जेड हो गया। अब अगर ये वाई जेड बोला है, वाई जेड मतलब क्या हो, ये वाला प्लेन, यही हमारे पास वाई जेड प्लेन है, प्लेन बोलिए या फिर तल बोलिए, वाई जेड। तो वाई जेड प्लेन में जैसे एक्स वाई प्लेन अगर आप इसको बोलते हो, एक्स वाई प्लेन में तो जेड का काम तो रहेगा नहीं, जेड तो जीरो रहेगा ऑलवेज। आप याद कीजिए अगर एक्स वाई टू डी में ही बात करते हैं, ये एक्स एक्सिस होता है, ये वाई एक्सिस होता है। एक्स एक्सिस पे कोई पॉइंट लेते हैं तो आप अल्फा कॉमा जीरो टाइप से बोलते हैं ना, एक्स एक्सिस पे ही कोई पॉइंट अगर लेते हैं तो वहां पे वाई जीरो होता है। अब अगर X Y plane, X Y तल में अगर कोई पॉइंट लीजिएगा तो वहां पे जेड जीरो हो जाएगा। तो सिमिलर वे में तो एक्स एक्सिस का इक्वेशन क्या होता था, इसका equation y equals to zero बोलते थे ना, समीकरण एक्स एक्सिस का समीकरण y इक्वल्स टू जीरो। तो सिमिलर वे में कि अगर आप उसे रिलेट कीजिएगा ना 2D से तो बिल्कुल आपको इजीली समझ में आएगा। तो सिमिलर वे में अगर आपको बोला कि वाई जेड तल का इस प्लेन का समीकरण क्या होगा, तो वाई जेड में ये तो फिक्स है ना कि एक्स आपका जीरो होगा, तो एक्स इक्वल्स टू जीरो ही इसका समीकरण हो जाएगा। तो वाई जेड तल का समीकरण एक्स इक्वल्स टू जीरो हो जाएगा। तो सिमिलर वे में जो है ना जेड एक्स तल का समीकरण क्या हो जाएगा, तो जेड में जेड एक्स में वाई का काम नहीं रहेगा, y equals to zero fix रहेगा ऑलवेज। तो ख आंसर आपका ट्रू हो जाएगा। जेड एक्स प्लेन में, अच्छा अब जेड एक्स तल के समानांतर तल का समीकरण, अब देखो अब उस प्लेन के समानांतर बोल दिया जेड एक्स तल का, तो अब 2D से याद करो, अगर मैं 2D की बात करूं, ये एक्स एक्सिस हो गया, ये वाई एक्सिस हो गया। अब तभी अगर आपको याद होगा कि अगर हम लोग 2D में देखते थे कि अगर वाई एक्सिस के पैरेलल कोई लाइन का इक्वेशन क्या होता था, तो x equals to A type से बोलते थे आप वाई 2D में, इन 2D। तो अगर एक्स वाई एक्सिस के समानांतर जो लाइन होती थी उसका समीकरण क्या होता था, x इक्वल्स टू ए, या फिर जो लाइन आपके पास एक्स एक्सिस के समानांतर तो उसका y इक्वल्स टू के होता था। तो अगर x y एक्सिस के समानांतर x इक्वल्स टू के हो गया, x इक्वल्स टू ए हो गया, या a बोल दीजिए, k बोल दीजिए, कुछ भी बोलना है, x एक्सिस के समानांतर y इक्वल्स टू के हो गया, तो भैया जी अब आप बताइए कि z एक्सिस के समानांतर तल का समीकरण क्या होगा। तो z x z x तल के समानांतर तल का समीकरण क्या हो जाएगा, तो y इक्वल्स टू के हो जाएगा। समझ में आया कि नहीं आया? बिल्कुल सर समझ में आ गया, आराम से इस तरह से हमें। अब सिमिलर वे में अगर आपको कोई बोलेगा कि भैया y x एक्स वाई तल के समानांतर तो z इक्वल्स टू के हो जाएगा, बिल्कुल। सिमिलर वे में अगर वाई जेड का तो यानी कि एक्स इक्वल्स टू के हो जाएगा, उसी से रिलेट करना है। एक्स वाई तल का समीकरण, अब एक्स वाई तल का समीकरण अगेन तल का समीकरण आ गया तो एक्स वाई तल में तो जेड तो जीरो होता है, तो जेड इक्वल्स टू जीरो आपका खो आंसर करेक्ट हो जाएगा। तो आराम से आप समझ सकते थे कि हाँ क्या हो रहा था। तो ये जो अभी बताया आपको कि एक्स वाई तल का, वाई जेड तल का, या तल मीन्स प्लेन, प्लेन को ही तल बोलते हैं। चलिए, यदि कोई रेखा नियामक अक्षों के साथ, कोऑर्डिनेट अक्षों के साथ क्रमशः theta one, theta two, theta three, मतलब वही हो गया ना कि अगर आपके पास कोई रेखा है, कोई रेखा है ये जो एक्स एक्सिस के साथ थीटा वन बना रहा है, वाई एक्स के साथ थीटा टू एंगल बना रहा है, और जेड एक्स के साथ कितना बना रहा है तो थीटा थ्री बना रहा है। तो वही हो गया ना कि ये यहाँ पे कि cos square theta one plus cos square theta two plus cos square theta three, मतलब वही दिक कोजिया वाला बात हो गया है कि नहीं। और ये कितना होता है तो वन होता है। एज ए फार्मूला भी आपको याद रख के खो आंसर टिक कर देते कि नहीं कर देते। तो अलग से बस अल्फा बीटा गामा की जगह पे इसने क्या कर दिया ना, theta one theta two theta three कर दिया। तो हमें घबराना नहीं है, हम समझ में आ गया अच्छा ये कुछ नहीं कर किया है, बस थोड़ा सा हमें घबराने की कोशिश किया है, बट आपको घबराना बिल्कुल नहीं है क्योंकि आपको पता है यदि एक रेखा नियामक अक्षों से अल्फा बीटा गामा कोण बनाती है तो cos two alpha plus cos two beta plus cos two gamma की मान क्या होगी। तो अभी आप बताइए कि जब आपके पास अल्फा बीटा गामा बनाते हैं, एक रिलेशन तो आपको पता ही है कि cos square alpha plus cos square gamma cos square beta plus cos square gamma आप क्या बोलते हैं, ये वन बोलते हैं। देख रहे हैं इसका कितना यूज होगा। अब ये रिलेशन हमें पता है, उसकी मान हमें निकालनी है। तो अब आप बताइए क्या मैं इसका मान नहीं निकाल सकता हूं? बिल्कुल कि सर हमें यह पता होता है कि वन plus cos two theta जो होता है ये क्या होता है, टू कॉस स्क्वायर थीटा होता है। तो यहां से आप ये बोल सकते हैं ना कि कॉस टू थीटा क्या हो जाएगा, तो two cos square theta minus one. तो बस इसी चीज का यहां पे हम लोग यूज कर देंगे। कैसे यूज करेंगे, तो इस तरह से यूज करेंगे। अभी आप देख लो कि अगर हम लोग इसको देखें तो इसको क्या लिखिएगा आप, two cos square alpha minus one plus इसको क्या लिखिएगा, तो two cos square beta minus one, फिर इसको क्या लिखिएगा, two cos square gamma minus one. Clear है। अब अगर आप ध्यान से देखिएगा तो टू कॉमन ले लीजिएगा तो यहां पे क्या आएगा, तो cos square alpha plus cos square gamma plus cos square, sorry cos square beta plus cos square gamma minus one minus one minus one, ये आगे जाके माइनस थ्री बन जाएगा। अब अभी जस्ट आपने ये देखा कि अगर अल्फा बीटा गामा नियामक अक्षों के साथ एंगल बनाता है, कोण बनाता है, तो cos alpha plus cos square beta plus cos square gamma क्या होता है, वन होता है। तो यहाँ पे तो वन आप इसका मान रख ही दोगे, तो two into one minus three, तो इस तरह से आप देख सकते हैं टू माइनस थ्री आपके पास माइनस वन आ जाएगा। तो इस तरह से आप खो ऑप्शन, खो ऑप्शन अगेन टिक करके आगे बढ़ जाओगे। तो आपको बस याद क्या रखना है कि दिक कोजिया वाला बात ही यहाँ पे चल रहा है, ये वही चीज है, उसी का यूज से यहाँ पे पूछ रहा है। <clears throat> चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप बनाइए।
कि यदि कोई रेखा धनात्मक नियामक अक्षों के साथ अल्फा बीटा गामा कोण बनाती है तो जैसे हमें ये लाइन दिखा, यदि कोई रेखा धनात्मक नियामक अक्षों के साथ अल्फा बीटा गामा कोण बनाती है तो हमें बस क्लिक करके अच्छा हमारे पास ये इंफॉर्मेशन आ गया कि cos square alpha cos square beta cos square gamma का सम वन होगा। अब मुझे कुछ नहीं करना, इसका मान बताना है। तो अब आप बताइए कि इसको क्या आप नहीं लिख सकते? साइन स्क्वायर अल्फा को आप one minus cos square alpha बोल दीजिएगा, प्लस साइन स्क्वायर बीटा को one minus cos square beta बोल दीजिएगा, एंड साइन स्क्वायर गामा को one minus cos square gamma बोल दीजिएगा। बहुत ही बढ़िया। अब अगर आप यहां पे ध्यान से देखें तो वन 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 कितना आ जाएगा, थ्री आ जाएगा। माइनस कॉमन कर लीजिएगा तो अंदर में क्या बन जाएगा, तो cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma. अब इसका मान तो वन ही होता है, तो अब यहां पे आप थ्री माइनस वन जब रखिएगा तो टू आंसर बोलेंगे कि नहीं बोलेंगे। तो इस तरह से आपका आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, तो को। तो अगेन आप देख सकते हैं कितना आसानी से ये कंसेप्ट आपका यूज हो रहा है। इस तरह का जब भी क्वेश्चन रहेगा तो आप आसानी से बनाओगे कि नहीं बनाओगे, बिल्कुल बनाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। चलिए इसको आप थोड़ा सोचिए कि क्या हो सकता है, क्लियर है। चलिए तो इसको अगर हम लोग ध्यान से देखें, देखो अब यहाँ पे कंसेप्ट क्या है, आपको क्या बोला है, बिंदु x1, y1, z1 और x2, y2, z3 को मिलाने वाली रेखा के दिक् अनुपात क्या होगा। देखो जब भी मैं एक कंसेप्ट बताता हूं आपको कि अगर दो पॉइंट दे दिया, मान लीजिए ये दो पॉइंट 3D में, एक A है और दूसरा B है, मान लीजिए इसका x1, y1 and z1 है और इसका कोऑर्डिनेट मान लीजिए x2, y2, z2 है। अब इस लाइन का क्या होगा, तो ऑलवेज एक दिक अनुपात होगा और दिक कोजिया होगा दोनों, क्योंकि लाइन तो है ही, ज्वाइन कर दीजिएगा तो लाइन मिल जाएगा। तो इसका इसका जो दिक कोजिया दिक अनुपात जो होगा वो क्या कर देना है, अगर ए बी का, अगर आप यहां पे देखिएगा तो ए बी का दिक अनुपात जो होगा, कुछ नहीं करना है, अगर दो पॉइंट दिया हुआ है ना तो बस x2 two minus x one, फिर अगला y2 minus y one and z two minus z one. चलिए इसको दूसरे वे से लिख देते हैं, x two minus x one, y two minus y one and z two minus z one. अगर आपका दो पॉइंट दिया हुआ रहेगा ना तो इस लाइन को, इस दोनों पॉइंट को ज्वाइन करने वाला जो रेखा आएगी, जो लाइन बनेगा, उसका दिक अनुपात कुछ नहीं करना, x two minus x one, y two minus y one, z two minus z one, यही हो जाए।
ये क्या हुआ है तो दिक अनुपात हुआ। अगर आपको बोलता है कि दिक कोजिया बताइए तो फिर उसको क्या करना है, इसको कि इसी का इस अंडर रूट में इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर से डिवाइड कर देना है। जो मान लो ये टर्म जो है, ये जो टर्म देख रहे हैं, समझ रहे ये वाला टर्म से इस टर्म को भी डिवाइड कर दीजिएगा, इस टर्म को भी उसी टर्म से डिवाइड कर दीजिएगा, इस टर्म को भी उसी टर्म से डिवाइड कर दीजिएगा, ये भी पूछ रखा है। अभी मैं यहाँ पे नहीं तो वहीं पे डायरेक्ट बता दूंगा। तो यही क्या बन जाएगा, अभी ये दिक अनुपात है वो दिक कोजिया बन जाएगा। तो यहां तो हमें दिक कोजिया दिक अनुपात ही पूछा है, दो लब, दो पॉइंट दिया हुआ है, तो डायरेक्ट आपका आंसर क्या बोल दीजिएगा तो ख घ ऑप्शन आपका ट्रू हो जाएगा। ये बिल्कुल मैं आपको जैसा कि मैंने बताया कि जब जैसे ही क्वेश्चन में आएगा वहीं पे आप बस उस थ्योरी को बता दिया करूंगा। तो इस तरह से आपका ये थ्योरी भी ध्यान रखना है कि जब दो बिंदु आपको इस तरह से दे देगा, दोनों बिंदु को मिलाने वाली जो रेखा होगा उसकी अगर दिक अनुपात आपसे पूछता है तो x two minus x one, y two minus y one, z two minus z one कर देना है। चलिए बहुत ही बढ़िया, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। दो सरल रेखाओं की दिक कोजिया L one M one N one है और L two M two N two है, तो उनके बीच का कोण अगर आप मान लीजिए कभी भी आपको इस तरह से रहेगा तो डायरेक्ट आपको याद रखना है, क्या रखना है कि अगर आपके पास कोई लाइन L1 है, देखो लाइन का इक्वेशन किस फॉर्म का होता है, तो थोड़ा सा कि अगर आप लाइन देखिएगा ना, स्ट्रेट लाइन सरल रेखा L1, तो ये क्या होता है x minus x one divided by A, या आप इसकी दिक कोजिया की बात कीजिएगा तो यहां पे L1 दे दीजिए, फिर x minus x two sorry y minus y one divided by m one, z minus z one divided by n one. दूसरा लाइन ले लेते हैं L2, इसको दे दिया x minus x two divided by L two, y minus y two divided by m two and z minus z two divided by n two. ये दो लाइन। अब ये लाइन कैसे हुआ, तो अगर आपके पास किस पॉइंट से ये एक लाइन पे तो एक सरल रेखा पे तो इनफाइनाइटली मेनी बिंदु लाई करता है, संतुष्ट करता है, तो उसी में से कोई एक पॉइंट बिंदु अगर आपको पता है x माइनस एक्स वन और उस लाइन का अगर दिक कोजिया आपको पता है तो L1, ये जो L1 M1 है वही दिक कोजिया है, और ये लाइन जो है वो x one y one z one point से पास कर रहा है। L2 जो है मान लीजिए x two y two z two से पास कर रहा है और इसका दिक कोजिया क्या है तो L two M two N two है। तो अब अगर इसके बीच का कोण निकालिएगा, मान लीजिए दो लाइन इस तरह से दिया हुआ था कुछ 3D में, मान लीजिए ये L1 है ये L2 है, तो कुछ ना कुछ एंगल आएगा। इस एंगल को आप कैसे बताइएगा, तो cos थीटा इक्वल्स टू, अगर दिक कोजिया मालूम है ना यहां पे, तो आप क्या करिएगा L1 L2 plus M1 M2 plus N one N two. तो ध्यान क्या समझना है ना कि आपके पास जनरल वे में कि दो लाइन का इक्वेशन आपको पास दिया हुआ है, एक x one y one z one से पास कर रहा है और उसका दिक कोजिया L one M one N one है। दूसरा जो लाइन है वो x two y two z two से पास कर रहा है, उसका दिक कोजिया L two M two N two है दिक कोजिया। तो उस दोनों के बीच का एंगल के लिए क्या कर देना, L one L two plus M one M two plus N one N two को कॉस थीटा बोल देना है। तो अब यहीं से आपके पास इसका मान जो आएगा तो थीटा का मान उसके करस्पॉन्डिंग बता दीजिएगा आप। तो वही चीज है कि यहाँ की कोण की कोजिया मतलब कॉस क्या होगी, तो कॉस इक्वल्स टू आपको इजिली दिख रहा है कि गो ऑप्शन आप टिक कर दीजिएगा। यही चीज अगर मान लीजिए आपके पास कुछ इस तरह से दिक अनुपात के फॉर्म में, मान लीजिए कि x minus x one divided by a one is equals to y minus y one divided by a two sorry b one, z minus z one divided by c one, ये एल वन है। दूसरा एल टू मान लीजिए x minus x two divided by a two, y minus y one divided by b two and z minus z one sorry y two and z two divided by c two. अब ये क्या है, एक दो लाइन ये भी है। अब यहां पे वो भी लाइन क्या है, पहला वाला सरल रेखा जो है वो x one y one z one से पास कर रही है और दूसरा वाला जो लाइन है वो ये जो फॉर्म है ना ये आपका पॉइंट जो है ना स्ट्रेट लाइन का फॉर्म है इन 3D में, ऐसा ही होता है। और ये जो है ये भी आपका एक स्ट्रेट लाइन का फॉर्म है, बस अंतर क्या है दोनों में कि एक में क्या है नीचे में जो है ना ये आपका दिक कोजिया दिया हुआ है, एक में क्या है ये A one B one C one और A two B two C two दोनों लाइन का क्या है तो दिक अनुपात दिया हुआ है। समझ में आया? तो ओरिजिनल वे में दिक अनुपात आपको ज्यादा दिया रहेगा। तो कैसे समझना है कि दिक अनुपात है दिक कोजिया है, तो भैया हमें पता होता है ना दिक कोजिया में क्या होता है कि L1 का स्क्वायर L2 का स्क्वायर M2 का स्क्वायर सॉरी L का स्क्वायर M का स्क्वायर N का स्क्वायर सम जब वन हो जाता है तो वो आपका क्या हो जाता है, तो वो आपका दिक कोजिया हो जाता है। लेकिन A1 का स्क्वायर B1 का स्क्वायर C1 का स्क्वायर अगर वन नहीं हुआ तो समझ जाना कि ये आपके पास दिक अनुपात दिया हुआ है ना कि दिक कोजिया दिया हुआ है। तो अब यहां से अगर इस तरह से दिया तो कॉस थीटा आप क्या बोलिएगा, तो कॉस थीटा जो होता है ना यहां भी सेम वे में कि A1 A2 B1 B2 C1 C2 divided by under root of, अगर ये दिक कोजिया है ना तो यहां पे A1 का स्क्वायर B1 का स्क्वायर प्लस C1 का स्क्वायर इंटू A2 का स्क्वायर प्लस B2 का स्क्वायर प्लस C2 का स्क्वायर। तो देखो जब भी आपका A1 B1 C1 अगर अगर क्या हुआ दिक कोजिया रहा तो ये तो वन ही होता है क्योंकि वो L M N का काम करेगा। यहां भी तो अगर आप आपको ध्यान होगा तो अगर दिक अनुपात के फॉर्म में होगा ना तो आप यहां पे इसका अंडर रूट इसका अंडर रूट से डिवाइड कर दीजिएगा, ऊपर में तो यही चीज। अब इसमें इसमें डिफरेंस देखेंगे तो नीचे में अगेन आप करते Under root of A one L one का स्क्वायर प्लस एम वन का स्क्वायर प्लस एन वन, तो ये तो दिक कोजिया है तो वन ही हो जाता। इसका भी जब यहाँ पे डिवाइड करते हो तो वन ही हो, तो वन का लिखना कोई मतलब नहीं है, इसलिए आपका सिर्फ ऊपर में ये लिखा हुआ है। तो दोनों ही तरह से ये लाइन का इक्वेशन है इन थ्री में, सरल रेखा का इक्वेशन है इन थ्री में। जब भी इस तरह से रहेगा तो हमें समझ जाना कि ये line X one Y one Z one से पास कर रहा है, और अगर वो दिक कोजिया है तो तीनों का स्क्वायर का सम वन हो रहा होगा, तो समझ जाना ये दिक कोजिया दिया हुआ है। और इसका और दोनों एल टू में भी उसी तरह से दोनों के बीच का एंगल बोलेगा तो इस तरह से बोल दीजिएगा। अब आप समझ सकते हैं अगर दोनों लाइन परपेंडिकुलर होगा तो यही जीरो हो जाएगा। यहां भी आप समझ सकते हैं कि अगर दिक को दिक अनुपात के फॉर्म में होगा तब भी अगर दोनों लाइन आपस में परपेंडिकुलर होगा तो ये कॉस थीटा जीरो, और ये जीरो होने का मतलब है कि ऊपर वाला टर्म जीरो होना, ऊपर वाला जीरो होने का मतलब यहां भी वही कंडीशन आ जाएगा कि A one A two B one B two C one C two का सम क्या होगा तो जीरो होगा। चलिए इस चीज को ध्यान रखते हुए अब इस क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग कि दो सरल रेखाओं की दिक कोजिया अगर इस तरह से तो उनके बीच का कोण आप बता दीजिएगा कि यही गो ऑप्शन ट्रू हो जाएगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर ध्यान से देखिए तो रेखाएं L1 तथा L2 प्रतिच्छेदी है, मतलब इंटरसेक्टिंग लाइन है, तब इनके बीच का न्यूनतम दूरी क्या होगा। अब बताइए इन थ्री में कोई दो लाइन है, मान लीजिए ये L1 है, ये आपका L2 है, अब दोनों इंटरसेक्टिंग कर रहा है तो दोनों के बीच का मिनिमम दूरी तो जीरो ही हो ही जाएगा ना, समझ सकते हैं। दो लाइन आप क्या हो सकता है, या तो पैरेलल रहेगा जैसे यहां पे रहेगा तो इसके बीच का डिस्टेंस इस तरह से आप बताइएगा यही डी डिस्टेंस हो जाएगा, या मान लीजिए एस क्यू लाइन या असमतलीय, मान लीजिए जैसे इस तरफ ऊपर गया ये नीचे से गया, जैसे दो प्लेन पास करता है जहाज, एक एरोप्लेन ऊपर से चला जाता है एक नीचे से, इस तरह से अगर पास करते इसी को बोलते हैं एस क्यू, असमतलीय, दो एक अलग समतल में है एक दूसरे अलग तल में है, इस तरह का, तो उसमें भी डिस्टेंस आप यहां वाला पर निकाल सकते हैं। अगर इंटरसेक्टिंग हो गया तो यहां पे मिनिमम डिस्टेंस क्या हो जाएगा तो जीरो हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। तो इसलिए आपका गो ऑप्शन आपका कब, जब ये प्रतिच्छेदी होगा तब, अदरवाइज डिस्टेंस निकालने का फॉर्मूला आप आराम से आगे देखोगे। चलिए अब अगर आप ध्यान से देखिएगा तो अब यहां पे तल भी आ गया, तो प्लेन का इक्वेशन थोड़ा सा प्रकाश डाल देते हैं कि प्लेन का इक्वेशन आपको दिखेगा कैसा। तो अगर आप तल की बात करेंगे ना तो प्लेन का जो इक्वेशन होता है इस तरह से होता है। मान लीजिए कोई प्लेन है तो A X plus B Y plus C Z plus D equals to zero. ये जो है ना इस फॉर्म का जब भी कुछ दिखेगा इन थ्री में, थ्री डायमेंशनल, तो आप क्या बोले कि भैया ये प्लेन तल का समीकरण दिया हुआ है। अब यहां पे जो x के साथ a है, y के साथ b है, c के साथ z के साथ c है, तो ये क्या रिप्रेजेंट करता है। तो अगर आपके पास मान लीजिए कि ये जो प्लेन है इस पे एक नॉर्मल ऑलवेज मिलेगा आपको, तो ये जो नॉर्मल वेक्टर है ना, उस नॉर्मल वेक्टर का जो दिक कोजिया होता है या दिक अनुपात बोलेगा, दिक कोजिया तो समझ ही गए, इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर अगर वन होगा तो वो दिक कोजिया बन गया। अगर इसका स्क्वायर इसका स्क्वायर इसका स्क्वायर ए बी का स्क्वायर सी का स्क्वायर अगर सम वन नहीं हुआ तो वो दिक अनुपात रहेगा। तो ये जो नॉर्मल वेक्टर मिलता है ना, इसको आप क्या लिखिएगा, तो A I cap plus B J cap plus C K cap आप इस तरह से बोल दीजिएगा। तो ये ए बी सी जो होता है ना, यहाँ पे इस प्लेन के लंबवत ये नॉर्मल जो है उसका दिक अनुपात होता है। समझ में आया कि नहीं आया? इस तरह से। तो दो अगर प्लेन इस तरह से दिया हुआ, तो एक प्लेन मान लीजिए अगर इस क्वेश्चन पे आए तो यदि एक तल का, एक प्लेन का समीकरण ये है, दूसरे तल का समीकरण तो परस्पर लंब हो तो, तो अगेन आप समझ सकते हैं दो तल अगर परस्पर लंब है, क्लियर है, मान लीजिए एक और प्लेन है, तो इस प्लेन का जो नॉर्मल होगा और इस प्लेन का जो नॉर्मल होगा, मान लीजिए जैसे कि ये आपके पास एक प्लेन हुआ, ये प्लेन और ये प्लेन, समझिएगा इस चीज को, ये हाथ मेरा एक प्लेन है, ये प्लेन है, तो इसका नॉर्मल इस तरह से और इसका नॉर्मल इस तरह से, तो दोनों का नॉर्मल भी तो लंब भी तो आपस में नॉर्मल होगा ना, समझ सकते हैं। एक प्लेन ये है, समझ सकते हैं, और दूसरा प्लेन यहां पे ये है, इसका नॉर्मल इस तरफ और इस प्लेन का नॉर्मल इस तरफ, तो दोनों आपस में अगेन 90 बनाएगा, तो दो वेक्टर ही तो मिला जो 90 बना रहा है। तो अगेन आप क्या बोल दीजिएगा कि जब आपका परस्पर लंब अगर हुआ तो दोनों के नॉर्मल के बीच में भी एंगल कितना बनेगा, कोण, तो 90 ही बनेगा। तो उस केस में आप क्या बोल दीजिए कि A one A two plus B one B two plus C one C two का सम क्या होगा, तो जीरो होगा। तो ये ऐसे फॉर्मूला भी आप याद रखें। समझ में आया कि नहीं आया बताइए। तो एज ए फार्मूला आपको याद रखना है, जब भी दो तल आपस में परपेंडिकुलर होंगे तो यही ए वन इसके एक्स के साथ ए टू जो लगा हुआ है ए वन ए टू, फिर वाई वाले के साथ B one B two plus C one C two का सम जीरो होना पड़ेगा। अदरवाइज किसी क्वेश्चन में आपको ये भी बोल देगा कि यहाँ कहीं पे अननोन दे देगा, बोलेगा दोनों आपस में लंब पे हैं, परस्पर लंब है, तो उस अननोन का के लैम्डा म्यू का वैल्यू क्या होगा, तो उसमें भी ये चीज का यूज कर लेंगे। इस तरह से भी क्वेश्चन पूछा गया हुआ है, आप इस चीज को भी ध्यान रखें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। समतल के समीकरण का अभिलंब रूप में। अच्छा देखो, अब प्लेन जो होता है ना, एक तो इक्वेशन क्या था कि जो नॉर्म जनरल फॉर्म जो होता है ना वो A X plus B Y plus C Z plus D equals to zero होता है, ये तो जनरल फॉर्म होता है। जो अविलंब रूप में जो होता है ना, अभिलंब रूप में वो क्या होता है, तो ये होता है कि L, यहां पे एबीसी क्या है, तो दिक अनुपात है। अगर यही एबीसी मतलब एक्स के साथ वाई के साथ जेड के साथ इस का नॉर्मल लंबवत जो है लंब का, अगर उसका यहां पे एल ले लिया जाए, मतलब दिक कोजिया ले लिया जाए, L M Y plus N Z is equals to P. और पी क्या है? तो परपेंडिकुलर लंबवत डिस्टेंस है, ओरिजिन मूल बिंदु से जो आप उस तल पे आप एक परपेंडिकुलर ड्रॉप कीजिए तो उसका डिस्टेंस वो पी रिप्रेजेंट करता है। तो इसी फॉर्म को क्या बोला गया है? लंबवत। अब अगेन आप समझिए कि अगर इस फॉर्म में दिया हो तो इसको आप जनरल फॉर्म में डिवाइड कन्वर्ट कर सकते हैं कैसे? तो यहीं से समझिए, वो इसी चीज का यूज किया गया है कि सबसे पहले यहां से क्या किया है कि A X plus B Y plus C Z को माइनस डी को इस तरफ ले आया, फिर माइनस से इधर पॉजिटिव, क्योंकि ये ओरिजिन से डिस्टेंस होता है ना, तो ये तो पॉजिटिव ही रहेगा, तो पहले यहां पे, तो यहां पे माइनस लगा दिया, सब जगह माइनस लग गया, समझ में आ गया होगा। तो अब यही चीज यहां पे क्या हो गया, minus of A X minus of B Y and minus of C Z. अब क्या किया है कि ये तो दिक अनुपात में है ना, अब दिक अनुपात को आप दिक कोजिया में जब कन्वर्ट कर दीजिएगा वही तो एल एम एन होगा, और उसके लिए क्या करते हैं तो under root of A square plus B square plus C square से डिवाइड ही कर दीजिएगा यहां पे भी और यहां पे भी। तो वही चीज तो ये लिखा हुआ है, सिग्मा ऑफ ए स्क्वायर का मतलब क्या होता है, अगर आप ध्यान से बताइए, अगर तीन टर्म आपके पास दिया हुआ है, अगर आपके पास ए बी सी अगर दिया हुआ है तो यहां से सिग्मा ए का मतलब क्या होता है, तो A plus B plus C, sigma का मतलब प्लस। अगर मान लीजिए ए स्क्वायर लिखा हुआ सिग्मा में, इसका मतलब क्या हुआ, तो A square plus B square plus C square. अगर मान लीजिए आपके पास ए प्लस बी सिग्मा में लिखा होता है इस तरह से, तो आप इसको क्या बोल देते कि भैया जी ये ए प्लस बी है, फिर बी प्लस सी है, फिर सी प्लस ए लिखा हुआ है। अगर मान लीजिए सिग्मा में ए इंटू बी लिखा होता है तो इसको आप क्या बोलते हैं कि A B B C plus C A ही तो लिखा हुआ है, सिग्मा का मतलब प्लस। इस तरह से चीजें चलता है, सिग्मा का मतलब थोड़ा सा मैंने आपको बताया। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि यहां पे हम लोग वही चीज लिख देंगे ना, ध्यान से समझिए कि डिवाइड कर देंगे किस चीज से, तो सिग्मा ऑफ ए स्क्वायर का अंडर रूट, फिर यहां भी under root of sigma A square, वही बात हो जाएगा, फिर under root of sigma A square. तो अब अगर आप ध्यान से देखिएगा तो यही चीज आपके पास लंब अविलंब रूप में आपके पास ये दिख रहा होगा। तो इस चीज को ध्यान रखना है, बिल्कुल याद रख लो कि किसी समतल का, किसी प्लेन का समीकरण अविलंब रूप में क्या होगा, तो यही हो जाएगा। एक्चुअल वे में ये होता है। ये क्या है, तो दिक कोजिया ही तो है। अब दिक अनुपात में अगर जनरल फॉर्म है तो पहले उस डी को इस तरफ लेके चले जाएंगे, पहले उसको पॉजिटिव बनाएंगे तो माइनस से मल्टीप्लाई किया, इधर माइनस आया तो इधर माइनस कर दिया। अगर मान लो यहाँ पे माइनस ऑलरेडी पॉजिटिव रहेगा तो कोई दिक्कत है नहीं। फिर उसके साथ उसी चीज का under root of A square plus B square plus C square सारे एक्स वाई जेड के सारे के साथ नीचे में डिवाइड कर देंगे, तो यही आपका कौन सा फॉर्म में चला जाएगा, अविलंब रूप में चला जाएगा। चलिए बहुत ही बढ़िया।
नेक्स्ट आते हैं, दो रेखाएं जो समतल में स्थित नहीं होती है क्या कहते हैं? अब एक ही समतल में अगर मान लीजिए स्थित नहीं है तो वो असमतलीय कहलाएगा, बिल्कुल, तो घ ऑप्शन आपका टिक कर दीजिएगा। यदि किसी सरल रेखा पीक्यू की दिक् कोजिया एल एम एन है तो सरल रेखा ओपी का दिक्, अच्छा पीक्यू का दिया है तो क्यूपी का पूछ रहा है, तो अगर इसका एल एम एन है तो उल्टा ही तो है, बस चेंज हो गया, तो क्यूपी हो गया, तो अब minus L minus M minus N हो जाएगा, तो गो ऑप्शन ट्रू कर दीजिए। तो ये भी याद रखना है रिजल्ट। चलिए, दो सरल रेखाओं की दिक् कोजिया L one M one N one है और L two M two N, दोनों के सरल रेखाओं परस्पर लंब होगा, तो वही चीज दोनों के बीच का एंगल जो मैंने अभी बताया cos theta equals to L one M M L one L two plus M one M two plus N one N two का सम जीरो हो जाएगा, तो बिल्कुल वही चीज दिया हुआ है यहाँ पे पहला ही ऑप्शन में। इस चीज को भी एज ए रिजल्ट आपको याद रखना है। अभी जस्ट मैंने आपको बता दिया कि एंगल जब कोजिया दिया होता है तो किस तरह से निकालते हैं यहां पे। अब दोनों अगर परस्पर लंब है, दोनों सरल रेखाएं, तो यहां पे 90 जीरो हो जाएगा, तो यही टर्म कितना हो जाएगा, तो जीरो के इक्वल हो जाएगा। तो इस तरह से आपने यहां पे बताया, क्लियर है। चलिए, ये नहीं था, हाँ ये था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। यदि किसी सरल रेखा का दिक अनुपात अगर एबीसी है तो दिक कोजिया क्रमशः क्या होगी? जैसा कि मैंने आपको बताया कि दिक अनुपात अगर किसी सरल रेखा का एबीसी दिया हुआ है तो ए अपॉन अंडर रूट में A square plus B square plus C square से डिवाइड कर देंगे दिक कोजिया बनाने के लिए। B upon under root of A square plus B square plus C square से डिवाइड कर देंगे। सी अपॉन में भी under root A square plus B square plus C square से डिवाइड कर देंगे। तो इस तरह से भी क्वेश्चन आपको मिलेगा। तो इन जनरल फॉर्म में आपके पास आंसर क्या हो जाएगा, तो को आंसर आपका ट्रू हो जाएगा। चलिए, मूल बिंदु से बिंदु इसकी दूरी क्या होगी? अब देखो जब भी आपको दो पॉइंट दिया रहेगा ना 3D में, अगर मान लीजिए ये ए है, इसका मान लीजिए कि x1 है, y1 है और z1 है, इसका मान लीजिए b का कोऑर्डिनेट क्या है, तो x2 है, y2 है और z2 है। अब ए बी जो डिस्टेंस निकालते हैं ना, वो किस तरह से निकालते हैं, अंडर रूट में x2 माइनस x1 का whole square plus y2 minus y1 का whole square plus z2 minus z1 का होल स्क्वायर, इसका सम। तो यही आपको फॉर्मूला किसमें याद रखना है। तो अगर आपका तीन पॉइंट, दो पॉइंट अगर 3D में दिया हुआ है तो उसके बीच के दूरी जो है ना आप इस रिजल्ट से निकाल सकते हैं। तो अब अगर आप यहां पे देखिएगा तो एक पॉइंट क्या है और मूल बिंदु है ए, दूसरा क्या है बी, तो आप समझ सकते हैं ये तो दिया हुआ है माइनस थ्री फोर फाइव। तो अब यहां से आपके लिए इजिली अब आप निकाल सकते हो कि ए बी क्या हो जाएगा, अंडर रूट में माइनस थ्री माइनस जीरो का whole square, four minus zero का whole square, five minus zero का होल स्क्वायर। अब ये तो आप आसानी से बता सकते हैं ना। अच्छा, यहाँ पे आप x two minus x one करो या x one minus x two करो, स्क्वायर है तो उसमें तो कोई दिक्कत नहीं, नेगेटिव को पॉजिटिव बना देगा। तो आप एज ए फार्मूला ये भी याद रख सकते हैं कि x one minus x two का whole square plus y one minus y two का whole square, z one minus z two का होल स्क्वायर, कोई दिक्कत नहीं है। क्लियर है ना। चलिए, तो अब यहाँ पे थ्री माइनस थ्री तो माइनस थ्री का स्क्वायर नाइन हो जाएगा, फोर का सिक्सटीन हो जाएगा और फाइव का ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। ये अंडर रूट में कितना आ गया तो फिफ्टी आ गया। फिफ्टी को तो आप क्लियर समझ सकते हैं कि फाइव रूट टू बोल दीजिएगा, तो बिल्कुल आपका ख ऑप्शन ट्रू हो जाएगा। तो डिस्टेंस जब भी बोलेगा दो, तो एक मूल बिंदु था, एक आपके पास बिंदु दिया हुआ था, तो इस तरह से आप डिस्टेंस दूरी निकाल दीजिएगा। बिंदु दिस और दिस को मिलाने वाली रेखाखंड के मध्य बिंदु, तो आप अगेन यहां भी याद रख सकते हैं, जैसा आपका 2D में होता था वैसा ही यहां पे भी होता है कि ए अगर मान लीजिए आपके पास x one y one z one है और बी अगर आपके पास x two y two z two है, तो एक मध्य बिंदु पी है, मिड पॉइंट, तो पी का कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा, तो x one plus x two divided by two, y one plus y two divided by two and z one plus z two divided by two. बस एक जेड वाला पार्ट ऐड हो जाता है। तो अब अगर आप यहाँ पे देखिएगा तो eight plus two divided by two यानी कि फाइव, तो फाइव किसमें है भैया, इसी में एक है, बाकी और अच्छा इसमें भी है। फिर आप minus three plus three divided by यानी कि जीरो हो जाएगा, तो क्लियर वे में आपको दिख रहा होगा। And eight plus four twelve by two तो सिक्स, ये घ ऑप्शन आपका ट्रू हो जाएगा। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सी तीन संख्याएं किसी रेखा की दिक् कोजिया होगी? अब बताइए तीन संख्या इसमें किसकी दिक् कोजिया हो सकती है? तो दिक् कोजिया का तो हमें पता है ना कि अगर एल, एम और एन अगर दिक् कोजिया है तो आप यहां से क्या रिलेशन जानते हैं कि एल का स्क्वायर एम का स्क्वायर प्लस एन का स्क्वायर वन होना चाहिए। बस इस चीज को फॉलो करना चाहिए, दिक् कोजिया होता है तो। तो अगर आप देखिएगा तो इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर वन होगा, नहीं होगा, तो ये ऑप्शन गलत हो जाएगा। यहां भी नहीं होगा, यहां भी नहीं होगा, लेकिन इसका जब स्क्वायर करोगे तो क्या आएगा, वन अपॉन थ्री। यहां पे स्क्वायर कीजिएगा तो वन अपॉन थ्री, इसका भी स्क्वायर वन अपॉन थ्री, इसका भी स्क्वायर वन अपॉन थ्री, तो ये क्लियर दिख रहा होगा कि आपको थ्री अपॉन थ्री वन के इक्वल आ रहा है। तो यही आपका दिक् कोजिया हो सकता है किसी सरल रेखा का। क्लियर है? बिल्कुल। तो समझना है कैसे इसे रिलेट किया जाता है। चलिए नेक्स्ट, अगर मूल बिंदु से तल इसकी तल पर डाले गए लंब के पाद के नियामक क्या हैं? तो देखिए अब यहां पे क्या है क्वेश्चन, क्या इस पे थोड़ी देर के बाद हम लोग आते हैं, है ना, थोड़ा सा आगे और बढ़ाते हैं, इस पे थोड़ा सा ज्यादा हो जाएगा, आराम से इस पे भी आते हैं, लेकिन इसको थोड़ी देर के बाद करते हैं तो ज्यादा अच्छा लगेगा। चलिए यहां पे आते हैं।
चलिए एक प्लेन से पहले डिस्टेंस, बिल्कुल इसको पहले करते हैं। इसमें देखिए क्या एक बिंदु दिया हुआ है, से तल के दूरी क्या होगा, मतलब एक बिंदु बिंदु दिया हुआ और एक प्लेन दिया हुआ है, इससे इसकी दूरी क्या है ये आपको बताना है। तो एक फॉर्मूला आप याद रखो कि मान लीजिए एक तल, एक प्लेन का इक्वेशन आपके पास दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, तो मान लीजिए इस प्लेन का, इस तल का इक्वेशन क्या है, तो a x plus b y plus c z plus d equals to zero, इसी फॉर्म में रहेगा। अब मान लीजिए कोई बिंदु अगर आपने लिया यहां पे, इस बिंदु से इस बिंदु का इस तल से डिस्टेंस, मान लीजिए ये P, कोई बिंदु अल्फा बीटा गामा दिया हुआ है, तो ये जो डिस्टेंस मान लीजिए ये जो डिस्टेंस आया वो d कितना होगा, यही आपसे पूछ रहा है। तो जब भी ऐसा फोटो आपको दिखा कि एक तल दे दिया है, उसका समीकरण, एक बिंदु दे दिया और उस बिंदु से बोला कि इस तल की क्या दूरी है, तो आप सीधा d यहां पे एज्यूम कर सकते हैं। क्या एज्यूम कर सकते हैं कि जो पॉइंट है ना उसमें रख दो, तो alpha x beta y plus gamma z plus d है। अगर बाई चांस ये पॉजिटिव था तो कोई दिक्कत नहीं, इसलिए इसको मॉडलस कर देगा, निगेटिव हुआ तो इसको मॉडलस डिवाइडेड बाय तल का जो ये यहाँ पे ए है तो ए का स्क्वायर बी का स्क्वायर प्लस सी का स्क्वायर, तो यही डिस्टेंस होता है, दूरी होता है किसी बिंदु का किसी तल से। तो बिल्कुल इसी चीज का आप यूज करना है यहाँ पे। अगर आप तल का इक्वेशन देखिएगा तो यहाँ पे क्या दिया हुआ है, तो इसका इक्वेशन है two x minus three y plus six z plus seven equals to zero. अब मान लीजिए एक बिंदु दे दिया है आपको जिसका नियामक क्या है, तो two minus three minus one, इससे इसका डिस्टेंस मान लीजिए जो भी है, यही d आपको बताना है। तो मैंने क्या बताया, ये जो नियामक कोऑर्डिनेट है उसको एक्स वाई जेड की जगह पटक दीजिए d के साथ, उसका मान निकाले डिवाइडेड बाय यही under root a square plus b square plus c square. तो अब अगर आप यहां पे डिस्टेंस निकालिएगा तो क्या हो जाएगा, तो पहले तो आप यहां पे रखिएगा तो टू इंटू टू हो जाएगा, फिर माइनस थ्री इंटू वाई का मान अगेन माइनस थ्री रख दीजिएगा, फिर प्लस सिक्स इंटू जेड का मान क्या है तो माइनस वन लिया है, जेड रख दिया, प्लस सेवन साथ में, और इसका मॉड कर देना है क्योंकि अगर निगेटिव रहा, क्योंकि दूरी कभी निगेटिव नहीं होती। फिर अंडर रूट में <coughs> इस टू का स्क्वायर प्लस माइनस थ्री का स्क्वायर प्लस सिक्स का स्क्वायर, ये कर दीजिएगा। अब इसी का मान आप निकाल लो, ऊपर में क्या है फोर है, फिर प्लस नाइन है, फिर माइनस सिक्स है और फिर प्लस सेवन है।
नीचे में क्या है तो फोर है, प्लस नाइन है, प्लस थर्टी सिक्स है। तो नीचे तो आपको क्लियर दिख रहा होगा अंडर रूट में फोर्टी नाइन तो सेवन हो जाएगा, और ऊपर भी आपको दिख रहा होगा कि यहां पे कितना आ रहा है, ट्वेंटी माइनस फोर्टी सिक्स यानी कि फोर्टीन आ रहा है। इसको तो आप टू बोल ही दीजिएगा, तो यही आपकी दूरी हो जाएगी इस बिंदु से इस तल की। तो गो ऑप्शन टिक करके आप निकल जाओगे। क्लियर है? तो ये फॉर्मूला था, आपको ये फॉर्मूला यूज करना था और इस तरह से ये आपको निकालना था। तो अभी जस्ट मैंने बताया कि एक तल प्लेन का इक्वेशन दिया हुआ, उस पे जो लंब होगा अभिलंब की दिक अनुपात, तो जो यहां पे एबीसी का काम करता है ना, वही आपको उस प्लेन पे, उस तल पे जो नॉर्मल अविलंब डालते हैं उसका दिक अनुपात का काम करता है। तो यहां पे डायरेक्ट आप बोल सकते हैं सेवन फोर माइनस टू क्या होगा, तो उस प्लेन पे उसके दिक अनुपात के इक्वल हो जाएगा। तो क ऑप्शन को टिक कर दीजिएगा। यदि रेखाखंड पी क्यू पर आर एक बिंदु है, ताकि देखो जैसे सेक्शन फार्मूला जो है ना आप अंतःखंड, तो जैसे 2D में काम करता है वैसा ही 3D में काम करता है। तो देखिए यहां पे क्या बोलता है कि अगर आपके पास मान लीजिए कि एक ए दिया हुआ है x one y one z one, दूसरा बिंदु मान लीजिए बी है जिसका नियामक इस तरह से दिया हुआ है, मान लीजिए कोई पी है जो इस एबी रेखा खंड को किस अनुपात में विभाजित कर रहा है, तो एम एन के अनुपात में कर रहा है। तो अब पी का कोऑर्डिनेट क्या होगा, पी का नियामक, तो पहला जो होता है ना m into x two plus n into x, का जो नियामक रखिएगा पी के लिए तो क्या हो जाएगा एम एक्स टू के साथ एन एक्स वन के साथ divided by m plus n. ऐसा ही टू डी में भी होता था। फिर वाई के लिए फिर वाई यानी कि m y two plus n y one divided by m plus n, फिर एम जेड टू के साथ क्योंकि जेड टू इसमें बस एक्स्ट्रा आता है, एन जेड वन के साथ divided by m plus n. यहां तक तो हम लोग टू डी में करते ही थे। तो सिमिलर वे में इसका कोऑर्डिनेट इस तरह से। अब इस क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं ना कि हमारे पास क्या है, कि हमारे पास एक ए बिंदु है जिसका नियामक क्या है, सॉरी पी है तो पी ले लीजिए, पी, तो पी का क्या है, तो फाइव टू माइनस सिक्स है। सिमिलर वे में क्यू का, तो क्यू का क्या है, तो वन जीरो माइनस थ्री।
क्लियर। अब आप बताइए कि हमारे पास एक बिंदु ऐसा लिया है जो P, sorry R, P Q तो ले ही लिया है, R, जो R जो है इस PQ रेखाखंड को किस अनुपात में डिवाइड कर रहा है, तो टू इज टू थ्री के डिवाइड में, तो ये मान लीजिए टू, और थोड़ा ये भी समझना है कि यहाँ पे पी आर टू है, मतलब आर जो है ना पी के नजदीक ज्यादा है कंपेयर टू क्यू। तो अब यहाँ पे पी आर टू है और ये आपके पास थ्री है। अब आर का कोऑर्डिनेट, आर का नियामक आपको बताना है। तो अब आप बताइए आर के लिए हम लोग क्या करेंगे। अभी जस्ट फार्मूला जो ये था, मान लो यहाँ पे पी का काम कर रहा था, तो वही सेम चीज यहां भी यूज हो जाएगा ना। तो जस्ट याद रखो एक्स के लिए क्या करेंगे, टू इसके साथ यानी कि two into one plus three इसके साथ यानी कि थ्री इंटू फाइव, डिवाइड में क्या आ जाएगा टू प्लस थ्री, इस तरह से। नेक्स्ट फिर y के लिए क्या करेंगे, two into zero, three into two divided by two plus three. फिर z के लिए क्या करेंगे, तो टू इंटू माइनस थ्री, तो two into minus three plus three into minus six divided by two plus three. बस अब आपको इसका मान निकाल लेना है। तो ये क्या हो जाएगा, तो यहां पे इजिली देखिएगा टू और प्लस फिफ्टीन यानी सेवनटीन बाई फाइव। तो यहां पे अगला क्या आ जाएगा, ये तो जीरो हो जाएगा, तो five by five, sorry six by five. यहां पे माइनस सिक्स और माइनस एटीन, तो minus twenty four by five, sorry minus twenty four बिल्कुल, तो बाई फाइव। तो इस तरह से आपके पास आंसर जो होगा वो कौन सा करेक्ट हो जाएगा, तो गो ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। तो फॉर्मूला भी आपको ध्यान रखना है जो कि मैंने आपको यहां पे बता दिया, और इस तरह से आप इस क्वेश्चन को आराम से सॉल्व कर सकते थे। तो बिल्कुल आप इस तरह से इस क्वेश्चन को जब भी इस तरह से पॉइंट दे तो आप आराम से उसका जो है ना नियामक फाइंड कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट, एक समतल का समीकरण दिया हुआ है, बोले कि अविलंब का दिक् कोजिया क्या होगी, तो वही हो गया दिक् कोजिया मतलब क्या, डायरेक्शन कोसाइन आपको बताना है उस लंब का। तो आपको अभी बताया कि जब भी आपके पास A X plus B Y plus C Z plus D equals to zero, ये किसी जनरल प्लेन का तल का समीकरण होता है। तो इसी तल पे जो नॉर्मल अविलंब होता है ना उसका दिक अनुपात क्या होता है, तो ए बी सी। अब इसने क्या बोला, दिक कोजिया, तो दिक अनुपात जब ए बी सी मुझे मिल गया तो ए अपॉन अंडर रूट में A square plus B square plus C square से डिवाइड कर दीजिएगा, बी अपॉन अंडर रूट में उसी चीज से डिवाइड कर दीजिएगा, सी अपॉन अंडर रूट में A square plus B square plus C square से डिवाइड कर दीजिएगा, तो वही काम बन जाएगा। तो अब अगर आप ध्यान से देखिए तो इसका दिक अनुपात आप क्या बोलेंगे, तो दिक अनुपात तो डायरेक्ट आप बोल दीजिएगा ना, यही उठा लीजिएगा टू माइनस थ्री और यहाँ से माइनस सिक्स। तो ये क्या हुआ, दिक अनुपात हुआ। क्यों? क्योंकि इसका स्क्वायर, इसका स्क्वायर, इसका स्क्वायर का सम वन नहीं आ रहा होगा। दिक कोजिया में ऑलवेज इसका स्क्वायर का सम, इसका स्क्वायर का सम, इसका स्क्वायर का सम आपका वन होता है। अब इसको दिक कोजिया कैसे बनाएंगे? तो दिक कोजिया के लिए क्या करेंगे, तो इसके अंडर रूट में टू का स्क्वायर फोर, थ्री का स्क्वायर नाइन प्लस सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स, यानी कि सेवन, अंडर रूट फोर्टी नाइन का सेवन आ जाएगा। तो टू अपॉन सेवन हो जाएगा, माइनस थ्री अपॉन सेवन हो जाएगा, माइनस सिक्स अपॉन सेवन हो जाएगा। अब आप ऑप्शन देख लो कौन सा मैच कर रहा है, तो बिल्कुल आपको क ऑप्शन मैच कर रहा है, टिक करके आगे बढ़े। तो बिल्कुल जब भी आपको किसी तल का अगर समीकरण इस तरह से दिया हुआ है तो एक्स वाई जेड का जो यहाँ पे साथ में कॉफिशिएंट है वही उसका दिक, उस अविलंब का दिक अनुपात हो जाएगा। और अगर दिक कोजिया बोला तो आप क्या करें, उस सारे अनुपात में किससे डिवाइड करो, तो under root A square plus B square plus C square से डिवाइड कर दिया, तो इस तरह से आपका आंसर आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ते हैं। यदि आपके पास एक तल ये है, एक समतल का समीकरण हो तो दिए गए समतल के समानांतर समतल का समीकरण क्या होगा। अब बच्चों यहां पे थोड़ा सा समझना है कि जब भी आपको एक समतल का समीकरण दे देगा, क्लियर है, उसके समानांतर तल का समीकरण अगर आपसे पूछता है तो उस केस में आप कैसे हैंडल करोगे। मान लीजिए जब भी आपके पास अगर कोई plane A X plus B Y plus C Z plus D equals to zero ये दिया हुआ है। अब आपको बोला ये भी एक प्लेन है, तल है, समीकरण दिया हुआ है। अब इसी के समानांतर मान लो जैसे कि ये प्लेन आपको ये दिया हुआ है, दूसरा प्लेन इसी के समानांतर ये है, तो इसका इक्वेशन समीकरण तो ये है। अब इस तल का समीकरण क्या होगा, इस तल में क्या खासियत है कि ये जो तल है ना इसी तल के समानांतर है, तो जो ये वाला पार्ट है ना ये बिल्कुल आपका सेम रहेगा, बस डिफर क्या करेगा तो ये जो कांस्टेंट टर्म है ना, कांस्टेंट टर्म डी वाला, यही बस अंतर करता है। तो अब आप क्या करना, तो यहां से यहां तक वाला जो पार्ट है ना, यानी कि A X, A X plus B Y plus C Z, और यहां पे जो है ना कोई कांस्टेंट अपने मन से ऐड कर देना। अगर दोनों कांस्टेंट भी सेम हो गया ना तो एक प्लेन दूसरे प्लेन के ऊपर ही आ जाए, सेम ही हो गया पूरा का पूरा, तब भी खुद खुद का तो पैरेलल होता ही है, मतलब समानांतर हो ही जाएगा, तब भी वो समानांतर ही कहलाएगा। लेकिन अगर दोनों अलग अलग हैं, समानांतर अगर रहा तो यहां से यहां तक वाला पार्ट जो है ना एक्स वाई जेड तक, ये वाला part as it is same रहेगा, बस डिफर जो डिफरेंट रहता है ना वो कांस्टेंट टर्म यहां पे। तो अब अगर आप बताइए कि इसी तल के समानांतर आपको एक तल का समीकरण बताना है तो two X plus five Y minus Z वाला पार्ट तो सेम ही रहेगा, तो यहां तो भैया थ्री एक्स आ गया, तो ये तो रिजेक्ट हो गया।
ये टू एक्स है लेकिन यहाँ प्लस फाइव है, यहाँ माइनस, ये भी रिजेक्ट हो जाएगा। यहां से यहां तक सेम रहेगा, बस ये थ्री है तो वहां पे फाइव फोर कुछ भी हो सकता है। तो अब अगर आप गो ऑप्शन पे आइएगा तो two x plus five y minus six z plus के, तो बिल्कुल ये आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। के का वैल्यू आप चेंज कर दो अलग अलग, लेकिन ये इस तल का खासियत यही रहेगा कि ये ऑलवेज इस तल के समानांतर ही रहेंगे। तो इस चीज को ध्यान रखना है। अब जैसे ही समानांतर हुआ तो आपको पूछ सकता है कि दोनों तल के बीच का डिस्टेंस क्या होगा। तो आगे कुछ क्वेश्चन में आएंगे तो मैं वहां पे उसको डिस्कस करूंगा कि जब दो तल आपका समानांतर हो जाएगा तो उसके बीच का डिस्टेंस, दूरी क्या होगी, तो किस तरह से निकालते हैं। चलिए इसमें इसी को रखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। इसमें आराम से बता सकते हैं, क्लियर है? इसको आप खुद से कीजिए, क्लियर है? तो अभी थोड़ा आवाज नहीं गया होगा आपका, आवाज म्यूट था, तो अगेन हम लोग इसको एक्सप्लेन करते हैं। चलिए, तो अब इस इक्वेशन में क्या बोल रहा है आपको कि एक समतल, एक तल का आपका समीकरण दिया हो, इसके समानांतर समतल का समीकरण आपको फाइंड करना है। तो अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये जो तल है, तो मैंने अभी आपको बताया कि अगर इसके समानांतर रखना है तो आपको ये वाला पार्ट तो सेम ही रहेगा, बस डिफर क्या करता है तो कांस्टेंट टर्म। तो अगेन आप देखिएगा ये कौन सा पार्ट सेम है, तो two x plus two y minus three z होना चाहिए, तो टू एक्स इसमें नहीं है, इसका मतलब इसमें ऑप्शन में जो है ना टाइपिंग एरर है। आप इसको थोड़ा सा चेंज करो, चेंज ये कर सकते हैं कि यहां पे आप टू लगाओ, समझ में आया, क्योंकि कहीं भी टू एक्स है नहीं, इसलिए आप थोड़ा सा टाइपिंग एरर हो सकता है, कोई बात नहीं। Two x plus two y minus three z, constant term यहाँ पे फोर है, यहाँ पे वन है, कोई दिक्कत नहीं है, तो इसलिए आपका ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है? तो ये थोड़ा सा टाइपिंग एरर था, इसको आप समझ सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि अगर वो समानांतर समतल का आपको समीकरण लिखना है तो यहां से यहां तक वाला सेम रहेगा, बस डिफर क्या करता है तो ये कांस्टेंट वाला टर्म। चलिए, तो इस तरह से आपका ये इक्वेशन, ये आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, बिंदु दिस और दिस के बीच की दूरी, तो आप इजीली फाइंड कर सकते हैं। दो बिंदु दिया हुआ है तो 3D में अभी मैंने बताया आपको कि इसका फोर है, थ्री है, ये सेवन है। बी बिंदु मान लीजिए क्या दिया हुआ है, one minus one and minus five. अब ए बी के बीच की दूरी क्या हो जाएगी, तो under root of this minus this करो या this minus this, four minus one का square plus three minus minus यानी कि थ्री माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, plus seven minus minus again यहाँ पे सेवन प्लस फाइव का होल स्क्वायर आ जाएगा। अब इसको तो आप सॉल्व कर ही लोगे और कोई ना कोई ऑप्शन आ ही जाएगा। अगर आप ध्यान से देखिएगा तो यहाँ पे nine plus sixteen plus twelve का स्क्वायर इस तरह से आएगा, तो 169 आ रहा होगा इसके अंदर, और 169 का अंडर रूट आजकल 13 ही होता है, तो गो ऑप्शन अगेन आपका करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट, यदि रेखाखंड PQ की लंबाई अंडर रूट 34 है, जहां P का नियामक जो है इस तरह से दिया और Q का नियामक इस तरह से दिया हो, तो लेमडा का मान आपको बताना होगा। मतलब क्या किया है कि दो बिंदु आपका दिया हुआ है, दोनों का बीच का जो दूरी है ना वो आपका ये दिया हुआ है, तो फिर आपको लेमडा बताना है। तो, तो काफी सरल हो गया कि अगर आप PQ का देखिएगा तो यही आपका अंडर रूट ऑफ 34 दिया हुआ है। अब PQ की दूरी तो आप निकाल ही सकते हैं, तो लेमडा माइनस टू हो जाएगा का whole square, one minus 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 four यानी कि प्लस फोर हो जाएगा का whole square, four minus one का होल स्क्वायर, यही किसके इक्वल है, तो अंडर रूट ऑफ 34। अब अंडर रूट को आप गायब कर सकते हो इजिली, तो यहाँ पे लेमडा माइनस टू का होल स्क्वायर प्लस ये आपका फाइव का स्क्वायर यानी कि ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, और ये आपका थ्री का स्क्वायर यानी कि नाइन आ जाएगा, और इस तरफ अंडर रूट गायब किया तो ये आपका थर्टी फोर हो जाएगा। अब यहाँ पे इजिली आप इस इक्वेशन को सॉल्व कर सकते हो और यहाँ से आप लेमडा का मान निकाल लोगे और कोई ना कोई ऑप्शन आपको जरूर मैच कर जाएगा। क्लियर? तो आप ये काम आराम से खुद से भी कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। तो हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि बिंदु जीरो कॉमा वन कॉमा वन तथा minus one comma zero comma two से गुजरते हुए उस तल का समीकरण क्या होगा जो इस तल पे लंब है। देखो अब इस क्वेश्चन को जो है ना आप, आप दो तीन तरह से कर सकते हैं। एक तो यह है कि आपको तल का समीकरण निकालना है, तो तल का समीकरण किस फॉर्म में होता है, जनरल फॉर्म, तो A X plus B Y plus C Z plus D equals to zero होता है, यही होता है। अब इसने बोल दिया कि ये जो तल है, ये जो तल है वो किस किस बिंदु से पास कर रहा है, तो एक तो इस बिंदु से पास कर रहा है तो इसको संतुष्ट करेगा, संतुष्ट में सेटिस्फाई कर जाएगा। तो that means एक बार तो आप इसको एक्स वाई जेड के जगह पे जीरो वन वन रख दीजिएगा तो एक समीकरण मिल जाएगा आपको ए बी सी डी में। दूसरा फिर ये बिंदु को आप इसमें रख दीजिएगा तो अगेन आपको एक समीकरण मिलेगा ए बी सी डी में। साथ ही साथ एक और समीकरण आपके पास है कि ये जो आपके पास है तल जिसका आपका समीकरण निकालना है वो इस तल पे क्या है तो लंब है आपस में। तो ये दोनों आपस में अगर लंब होगा तो यहां से आप देख सकते हैं ना कि दो प्लेन अगर आपस में लंब होता है तो उसका दिक अनुपात मतलब A one A two plus B one B two plus C one C two का मान जीरो होता था, तो वहां से थोड़ा सा लंबा जाएगा। लेकिन चूंकि ये ऑब्जेक्टिव में इतना लंबा तो हम लोग बनाएंगे नहीं, इसका मतलब ये हुआ कि आप डायरेक्ट ऑप्शन से ही देखो कि कौन सा तल इस तल के साथ परपेंडिकुलर है। तो अगर आपके पास मान लीजिए इसको A one B one C one बोल दिया डी वन, P1। अगर P2 कोई तल है जिसका समीकरण a2x b2y plus c2z plus d2 equals to zero है। अब अगर अगर P1 और P2 क्या है आपस में, लंब है, परपेंडिकुलर है, तो आप डायरेक्ट बोल दीजिएगा ना कि a1 a2 b1 b2 plus c1 c2 zero हो जाएगा। तो अब अगर आपको वही चीज देखना है कि किसके साथ वन इंटू वन वन हो जाएगा, two into two, two into one two हो जाएगा और थ्री इंटू वन थ्री हो जाएगा। क्या ये जीरो आया? नहीं आया, तो ये तो होगा नहीं। क्या ये तो ऑप्शन से चेक करना ज्यादा आसान, क्योंकि इस पे तो लंब होगा ना ये, और ये भी साथ साथ ही साथ करेगा कि ये जिसमें जो भी ऑप्शन होगा ये इसको सेटिस्फाई करे, तो ये भी सेटिस्फाई नहीं कर रहा होगा। इसको अगर ध्यान से देखें तो इसमें जेड नहीं है, तो वन के साथ वन कीजिए तो वन आएगा, जेड वाला तो है ही नहीं तो जीरो हो जाएगा। वाई वाला देखिए तो माइनस वन और वन, तो माइनस वन हो जाएगा, जेड जीरो, तो ये बिल्कुल जीरो आ रहा है कि नहीं आ रहा है? इसका मतलब ये दोनों आपस में क्या है, परस्पर लंब है, साथ साथ इसको भी सेटिस्फाई कर रहा है, इसको भी सेटिस्फाई कर रहा है, गो ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाए। तो बच्चों मैंने क्या बताया आपको कि आप ये जो अभी मेथड बताया ये भी सही है, बिल्कुल उसी से आपके पास बनेगा। दूसरा जो मैंने बताया कि अगर ये ऑब्जेक्टिव वस्तुनिष्ठ में है तो उस जगह में आप बस इस चीज का यूज कर देना कि दो तल अगर आपस में परस्पर लंब है तो ये जो A one A two B one B two plus C one C two का सम क्या होगा, तो जीरो होगा। तो ऑप्शन से ही हमने चेक कर लिया, क्योंकि ये भी दिया हुआ था कि जो हमारे पास अविष्ट तल है, रिक्वायर्ड प्लेन होगा, वो इसके लंब होना चाहिए। तो इस तरह से हमने ऑप्शन से ही चेक कर लिया। चलिए नेक्स्ट, तो अगेन आप देख किसी तल का समीकरण दिया हुआ तो इसके समानांतर किसी भी तल का समीकरण क्या होगा, तो ये अब आप खुद से फाइंड कर सकते हैं। यहां से यहां तक वाला पार्ट तो सेम ही होना चाहिए, बस डिफर क्या कर सकता है, तो कांस्टेंट वाला टर्म कर सकता है। तो two x plus five y minus z नहीं है तो ये रॉन्ग, टू एक्स माइनस आ गया फाइव तो ये भी नहीं हो पाएगा, two x plus five y minus six z plus, तो बिल्कुल ये आपका आंसर हो जाएगा। चलिए अब देखिए यहां पे क्या था, इससे पहले एक क्वेश्चन हम लोग किए थे इस तरह से कि कोई दो एक रेखाखंड को विभाजित करता है कोई बिंदु, तो m is to N के रेशियो में, तो उस बिंदु का नियामक कैसे निकालते हैं। अब दूसरा ये क्वेश्चन क्या है कि अगर आपका पी क्यू कोई रेखाखंड है, उसको कोई आर किसी आर का कोऑर्डिनेट है तो वो किस रेशियो में किस अनुपात में विभाजित कर रहा है ये आपसे पूछ रहा है। तो जब भी आपको ऐसा देना, मान लीजिए पी दिया हुआ है, क्यू दिया हुआ है, पी का कोऑर्डिनेट मान लीजिए क्या दिया हुआ है, तो वन टू थ्री, क्यू का कोऑर्डिनेट क्या दिया हुआ है, four five minus six. अब मान लीजिए आर किसी ना किसी अनुपात में इसको विभाजित कर रहा होगा, तो उसको जो है ना m is to N का रेशियो में भी आप मान सकते हैं, लेकिन इससे थोड़ा सा लेंदी जाएगा। मैं आपको क्या बता रहा हूं कि आप जो है ना इसको लेमडा इज टू वन के रेशियो मान लीजिए, लेमडा और वन का रेशियो अनुपात। अब अब सॉल्व, अब क्योंकि आर का भी तो कोऑर्डिनेट पता है ना, क्या दिया हुआ है आर का कि three four and minus three, clear है। अब सीधा x के साथ x का जो नियामक आप निकालिएगा इसके लिए, इस फार्मूला जो प्रीवियस हम लोग यूज किए थे, तो सीधा एक ही लाइन में आंसर आ जाएगा। अदरवाइज आपको दो समीकरण आपको निकालना पड़ता है, m और n मानते, क्योंकि अब तो हमारे पास एक लेमडा ही निकालना है। अगर मान लीजिए इसका रेशियो टू इज टू थ्री आया, मतलब लेमडा का वैल्यू अगर टू बाई थ्री आ गया ना, तो इसका मतलब समझ जाना कि टू इज टू थ्री के टू अनुपात थ्री में विभाजित कर रहा है। अगर लेमडा का वैल्यू सेवन बाई फाइव आया तो मतलब सेवन इज टू फाइव के रेशियो में डिवाइड कर रहा है। अगर लेमडा का वैल्यू थ्री आ गया तो थ्री इज टू वन के रेशियो में डिवाइड कर रहा है। तो अब अगर आप ध्यान से देखिएगा तो अब इसका थ्री किसके इक्वल हो जाएगा, तो थ्री निकालने का फॉर्मूला क्या था कि लेमडा को इसके साथ तो फोर लेमडा, वन को इसके साथ तो one into one divided by lambda plus one. अब सीधा जब इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करो तो एक ही लाइन में आंसर फट से आ जाएगा। तो three lambda plus three is equal to four lambda plus one. अब इसको इस तरफ लेके चले जाओ, इसको इस तरफ लेके चले आओ, तो four lambda minus three lambda is equal to three minus one. तो यहां से लेमडा इज इक्वल टू कितना आ गया, तो टू आ गया। लेमडा जैसे ही टू आया तो टू इज टू वन के रेशियो में आ जाएगा आपका आंसर। मान लीजिए लेमडा अगर थ्री बाई टू आता तो हम क्या बोलते हैं कि थ्री इज टू टू के रेशियो में आएगा, आर विभाजित कर रहा होगा। अगर लेमडा आपका पास फाइव आ गया तो फाइव इज टू वन के इस तरह से, तो लेमडा इज टू वन मान लेना है, फिर इसी पर एक ही लाइन में आंसर आ जाए, बस यही इसमें ट्रिक। अब कोई बोलेगा कि सर आपने अंतःखंड ये कैसे समझा कि आपने ये जो आर बिंदु है वो पीक्यू को अंतः ही विभाजित कर रहा होगा, बाह्य में भी तो कर सकता है, बाहर में। बिल्कुल सही बात है। तो इसके लिए समझो कि अगर आप मान के चलना अंदर में ही, अगर लेमडा का वैल्यू माइनस यहां पे टू आता है तो इसका मतलब वो बाहरी बाह्य विभाजित कर रहा होता टू इज टू वन के रेशियो में। समझ में आएगा नहीं आया? अगर लेमडा का वैल्यू माइनस थ्री बाई टू आ गया तो माइनस यही चीज बताता बताएगा कि आर जो है वो बाहर से डिवाइड कर, बाह्य विभाजित कर रहा है। तो अगर धनात्मक आया तो समझ जाना कि आपको अंतःखंड कर रही है, अगर वो ऋणात्मक आया तो आपको बाह्य खंड कर रही है। तो पॉजिटिव नेगेटिव अपने बस lambda is to one internal लेके चलना है, बस अपने आप आंसर आ जाए। निगेटिव आ गया तो बस बता देना कि एक्सटर्नली डिवाइड कर रहा है। और यही सेम चीज टू डी में भी होता है, बचपन में आप पढ़े होंगे। चलिए तो आंसर तो यहां पे आ गया, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं।
यदि कोई रेखा एक्स और वाई अक्षों के साथ क्रमशः थर्टी डिग्री और सिक्सटी डिग्री कोण बनाती है तो वह रेखा जेड एक्स के साथ कौन सा कोण बनाएगी? ओके, क्या किया जाए इसमें? मतलब आपको बोल रहा है कि अच्छा अल्फा का वैल्यू दिया हुआ है, बीटा का भी दिया क्योंकि वाई अक्षों के साथ भी क्रमशः बना रहा है, जेड एक्स के साथ, तो इसका मतलब यही हुआ ना कि अल्फा का वैल्यू क्या है तो थर्टी डिग्री, बीटा का वैल्यू क्या है तो सिक्सटी डिग्री, गामा आपको निकालना है जेड एक्स के साथ कितना कोण बनाती है। हमें क्या पता है कि भैया cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma का मान कितना होता है, वन होता है। तो अब आप अगर आप देखिए तो cos square thirty degree plus cos square sixty degree plus cos square gamma is equal to one. तो अब यहां से कॉस थर्टी का मान कितना होता है, थ्री बाई टू का स्क्वायर यानी कि three by four. Cos sixty कितना होता है, वन बाई टू का square one by four plus cos square gamma तो हमें बताना ही है। अब अगर इसको ध्यान से देखिएगा तो इसका सम कितना आ रहा है, तो वन ही आ रहा है। तो इसको और इसको तो कैंसिल आउट कीजिएगा तो यहां से हमारे पास क्या आ गया कि cos square gamma equals to zero. तो यहां से गामा इक्वल्स टू आप 90 डिग्री बोलिएगा कि नहीं बोलिएगा, तो इस तरह से आपका आंसर घ करेक्ट हो जाएगा। तो अगेन आप देख सकते हैं कि इसका कितना यूज हो रहा है। क्लियर है कि नहीं है? बिल्कुल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। यदि दो रेखाओं की दिक् अनुपात इतना और इतना है तो उनके बीच का कोण। तो देखिए जब भी आपको दिक् अनुपात दे देगा ना, मतलब दो रेखाओं का मान लीजिए A one B one C one और दूसरा का दिक् अनुपात क्या है A two B two C two, तो कोण निकालना तो आप जानते ही है कि कोस थीटा क्या होता है, उस दोनों रेखा के बीच का कोण क्या होता था, तो A one A two B one B two plus C one C two divided by under root of A one square B one square plus C one square, फिर अंडर रूट में यहां पे A two square B two square plus C two square. यही हमारे पास फार्मूला होता है जब सरल रेखा का दिक् अनुपात गिवन हो। तो अब अगर आप इसका यूज कीजिएगा तो क्या बोलिएगा, उसके बीच का कोजिया, कोजिया मतलब कॉस, तो कॉस थीटा क्या बोलेगा ए वन ए टू, तो ए वन ए टू यानी कि two root three, B one B two तो फोर आ जाएगा, सी वन सी टू तो माइनस थ्री हो जाएगा, डिवाइडेड बाय इसका स्क्वायर यानी कि थ्री का रूट थ्री का स्क्वायर तो थ्री आ जाएगा, टू का स्क्वायर फोर हो जाएगा, प्लस नाइन हो जाएगा, फिर इसका यानी कि four plus four plus one. तो अब अगर आप इसको ध्यान से देखिएगा तो ये तो वन हो जाएगा, तो one plus two root three ये कितना आ जाएगा, तो ये आपके पास 16 अंडर रूट 16 तो 4 हो जाएगा, ओके, और ये 9 आ जाएगा यानी कि 3। तो बाहर कितना आ गया आपके पास 1 plus two root three divided by twelve आ गया। तो इस तरह से आपने बता दिया कि ख आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा। तो बिल्कुल आपको इसी तरह से फार्मूला आपको बिल्कुल ध्यान है, इस तरह से आप ऑलवेज आंसर दे सकते हैं। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। किसी त्रिभुज का शीर्ष अगर इस तरह से है तो त्रिभुज कैसा होगा? अगर आपको ये तो बहुत सिंपल वाला बचपन वाला क्वेश्चन हो गया। मान लीजिए कोई त्रिभुज आपके पास दिया हुआ है, उसका शीर्ष मान लीजिए ए दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, तो five minus two four. B शीर्ष का नियामक क्या दिया हुआ है, तो 1 0 1। सी शीर्ष का नियामक क्या है, तो 2 माइनस थ्री फोर। तो अब आपको बोलेगा त्रिभुज कैसा है, समकोण है, समबाहु है या विषमबाहु है, क्या है। तो अब बताइए समबाहु कब होगा, जब आप ए बी, बी सी और ए सी का डिस्टेंस निकाल लीजिएगा। तो अगर आपका समबाहु का मतलब ए बी का डिस्टेंस, बी सी का डिस्टेंस और ए सी, ये तीनों सेम हो जाएगा, तो बिल्कुल आप समबाहु बोल दीजिएगा। समद्विबाहु दो साइड लेंथ आपको सम हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा, तो फिर समद्विबाहु बोल दीजिएगा। समकोण क्या होगा, वही कि समकोण के लिए आप यही बोलिएगा ना कि मान लीजिए ए बी का स्क्वायर, किसी दो का स्क्वायर, जरूरी नहीं कि ए बी का स्क्वायर ही, इसमें हमें पता नहीं है कौन सा परपेंडिकुलर रहेगा। तो आप इजिली इसको होमवर्क ले सकते हैं, बस आपको ये डिस्टेंस, ये डिस्टेंस, ये डिस्टेंस निकाल लेना, फिर देख लेना है कि क्या तीनों इक्वल है तो समबाहु हो जाएगा, दो इक्वल एक अनइक्वल रहा तो आप समद्विबाहु बोल दीजिएगा। अगर किसी दो का स्क्वायर का सम तीसरे के स्क्वायर के इक्वल हो रहा हो तो फिर समकोण बोल दीजिएगा। तो ये आप होमवर्क ले लो। चलिए नेक्स्ट, एक सरल रेखा एक्स अक्ष पर 3 और वाई अक्ष पर 4 अंतःखंड काटती है तो उसके समीकरण क्या होंगे। तो देखो अब यहां पे क्या है ना कि उस सरल रेखा का इंटरसेक्शन पॉइंट दे रखा है कि एक्स एक्सिस पे थ्री कॉमा जीरो से जा रहा है, सॉरी 3 पे कट कर रहा है, वाई पे 4 पे अंतःखंड काटते हैं तो उसके समीकरण। तो देखो अगर आप पहला वाले ही उठाइएगा ना तो सबसे पहले अगर इस दोनों को देखिए, इस दोनों को, तो x minus three divided by three is equals to y upon minus four. X y हमारे पास अंतःखंड दिया हुआ है ना वाई एक्स और एक्स एक्स पे, इसलिए मैंने इसी दो को सिर्फ पकड़ा हूं। अब इसको इस तरफ लेके जाइएगा तो minus four x plus twelve is equals to three y हो जाएगा। अब इस सबको इस तरफ लेके चले जाइएगा तो four x plus three y is equals to twelve हो जाएगा। अब टू डी में आपको पता है कि अगर इंटरसेप्ट दिया हुआ ना अंतःखंड, अगर x अंतर अंतःखंड आपको निकालना है तो y को जीरो कर दीजिए, तो y जैसे ही जीरो कीजिएगा तो x को कितना आ जाएगा 4। तो x का अंतःखंड क्या है तो 4 है।
सॉरी थ्री है। अगर x अंतःखंड आपको निकालना है तो इजिली आपको दिख रहा है ना कि अगर y इक्वल्स टू ज़ीरो आप रखिएगा तो x इक्वल्स टू क्या आ जाएगा, थ्री आ जाएगा। तो बिल्कुल आना भी चाहिए। अंतःखंड निकालने का तरीका आप 2D में पता है आपको कि अगर x अंतःखंड आपको चाहिए तो y को जीरो कर दीजिए, अगर y अंतःखंड चाहिए तो x को जीरो कर दीजिएगा। जैसे ही x को जीरो कीजिएगा तो y कितना आ जाएगा, तो फोर आ जाएगा। तो बिल्कुल आप यहां से देख सकते हैं कि हमारे पास x अंतःखंड थ्री और y अंतःखंड फोर है, किसको, इसके करस्पॉन्डिंग, तो यही आपका आंसर हो जाएगा और किसी में ऐसा नहीं आएगा। तो इसी तरह से आपको हैंडल करना था। अगर मान लीजिए z और x अक्ष अंतःखंड दे देता तो z और y, z और x को साथ लेके चलते, फिर उससे देख लेते, यहां से 2D से आसान बताना हमें पता होता है। तो इस तरह से आपको हैंडल कर लेना था। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। बिंदु वन टू माइनस थ्री से गुजरने वाला तल, जो तल इसके समानांतर है, जैसे ही बोला कि इस तल के समानांतर है तो ये वाला पार्ट तो सेम ही रहेगा, बस कांस्टेंट टर्म डिफर करेगा। तो हम लोग भी ले लेते हैं कि हमारे पास जो अविष्ट तल का जो मान निकालना है समीकरण इज इक्वल्स टू के बोल दिया। साथ ही साथ इसने क्या बोला, जो अविष्ट तल है वो क्या है, तो इस बिंदु से पास कर रहा है तो one comma two comma minus three को संतुष्ट करेगा। जैसे इसको इसमें रखिएगा तो के का मान अपने आप आ जाएगा, तो one plus two minus three equals to k. तो यहां से के का मान क्या आ गया, तो के का मान इजिली आपको दिख रहा होगा जीरो ही आ गया। तो अब यहां से आप देख सकते हैं कि हमारे पास जो अविष्ट तल हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, तो x plus y plus z is equals to zero. तो अब इस तरह से आप देख सकते हैं को ऑप्शन आपका ट्रू हो जाएगा। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, जब भी आपको बोल देगा ना किसी तल के समानांतर, तो बस आपको समझ आ जाना है कि ये वाला पार्ट तो सेम ही रखिए, और उस के को निकालने के लिए अलग से देगा कि भैया इस बिंदु से पास कर रहा है या कुछ और भी इंफॉर्मेशन दे देगा, उससे हम लोग के को निकाल लेंगे। क्लियर है? बहुत ही बढ़िया। चलिए, मूल बिंदु से किसी तल पे लंब का चरण बिंदु इतना है तो तल का समीकरण क्या होगा। चलिए अब अगर आप ध्यान से देखिएगा तो चरण बिंदु का मतलब क्या होता है, ध्यान से समझिएगा इस चीज को। मान लीजिए कोई ये तल है जिसका समीकरण नहीं दिया हुआ है, उसका समीकरण ही आपसे पूछ रहा है। एक मूल बिंदु, मान लो मूल बिंदु क्या होता है, तो ओरिजिन, यानी कि जीरो कमा जीरो कमा जीरो, जो यहां से परपेंडिकुलर डालिएगा, फुट ऑफ परपेंडिकुलर, तो यही इसका चरण होगा या पाद इसको बोला जाता है। तो इसका जो कोऑर्डिनेट है ना यहां पे one comma one comma one, मतलब इस बिंदु से आपने एक परपेंडिकुलर लंब ड्रॉ किया इस तल पे, ये जहां पे जाके प्लेन पे मिला वही उसका चरण बिंदु कहलाता है। तो अब अगर आप ध्यान से देखिएगा तो इस प्लेन पे ही इस पॉइंट का चरण बिंदु लाई कर रहा है ना, इसका मतलब इस प्लेन को ये चरण बिंदु वन कॉमा वन सेटिस्फाई करेगा। क्लियर है? तो अब अगर आप ध्यान से देखिएगा तो वन कॉमा वन किस प्लेन को सेटिस्फाई कर रहा है, तो वन वन वन, तो फोर रूट थ्री, तो ये तो गलत हो गया।
ये बिल्कुल सेटिस्फाई कर रहा है, ये भी सेटिस्फाई नहीं कर रहा होगा, ये भी सेटिस्फाई नहीं कर रहा है, तो ये रॉन्ग, ये रॉन्ग, आपका ख आंसर ट्रू हो जाएगा। तो आप समझिएगा, समझिए इस चीज को। कभी-कभी आपको यही पॉइंट भी निकालने के लिए दे देता है कि चरण बिंदु या चरण पाद आप बताओ कि इस बिंदु से जब आप अभिलंब डाल रहे हैं इस प्लेन पे, इस तल पे, तो ये चरण बिंदु या चरण पाद क्या होगा। अभी मैं आपको बताऊंगा एक क्वेश्चन में। चलिए खैर, यहां पे जो चीज यूज करना था आपको समझ में आ गया। जैसे ही चरण बिंदु आया तो वो उसी तल पे लाई कर रहा होगा, इसका मतलब उसको सेटिस्फाई कर रहा होगा। बस सेटिस्फाई करके हमने चेक कर लिया, फटाफट आपने बता दिया। चलिए, उस तल का समीकरण जो अक्षों के बराबर अंतःखंड काटती है एवं, अच्छा अंतःखंड जब दिया हुआ रहेगा ना, मान लीजिए एक्स अंतःखंड है आपके पास दिया हुआ है, ए है, वाई अंतःखंड आपके पास बी है और जेड अंतःखंड अगर आपके पास सी है, तो उस तल का जो समीकरण होगा वो क्या हो जाता है, तो x by A plus y by B plus z by C is equals to one, यही हो जाता है। जब आपके पास x अंतःखंड, y अंतःखंड और z अंतःखंड, आपके पास z axis पे अंतःखंड, y axis पे, इस तरह से आप निकाल। अब इसने क्वेश्चन में आइए, क्वेश्चन क्या बोला है कि क्वेश्चन बोला है आपको कि भैया जी तल का जो समीकरण है जो अक्षों को बराबर, मतलब एबीसी यहाँ पे सभी अंतःखंड क्या एक्सिस के साथ बराबर है, तो एबीसी सभी बराबर हो जाएगा। तो अब अगर आप ध्यान से देखिएगा यहां पे, तो हमारे पास क्या लिखिएगा आप, एक्स अपॉन ए मान लो, सभी तो बराबर, इसको भी ए ही मान लेते हैं, और जेड बाई ए वन। अब इस ए को निकालने के लिए आप सबसे पहले एलसीएम लीजिएगा तो x plus y plus z is equals to A आ जाएगा। साथ ही साथ बोला है कि ये जो तल है वो किस बिंदु से जा रहा है, तो two comma minus three comma seven, तो इसको सेटिस्फाई भी करेगा ना, तो बस यहीं से आपके पास मान आ जाएगा किसका, तो ए का। तो अब अगर आप यहां पे देखिएगा तो जैसे ही टू रखिएगा तो two minus of three plus seven is equals to A, तो अब ए का मान आपको आ गया होगा, क्या आया है, तो सिक्स आ गया होगा। तो अब आप इसमें सिक्स जैसे रखिएगा तो x plus y plus z equals to six उस तल का समीकरण हो जाएगा, तो खो आंसर आपका ट्रू हो जाएगा। तो प्रोसेस समझिए कि जब अंतःखंड एक्स एक्स वाई एक्स और जेड एक्स पे दिया रहता है तो उस तल का समीकरण इस तरह से आप बोलते हैं। अब इस क्वेश्चन में क्या था कि सभी अंतःखंड क्या था कि इक्वल था, तो मैंने ए ए ए ले लिया, तो फिर यहां से ये आ गया, फिर साथ ही बोला कि वो इस बिंदु से भी पास कर रहा है वो तल आपका, तो अब वहां से ए, इसी इंफॉर्मेशन से ए हमें निकल गया, ए निकल गया तो अगेन हम लोग ए की जगह पे रख दिया, तो हमारे पास इक्वेशन ये आ गया, तो यही हमारा समीकरण था। चलिए।
अब दो तल इस तरह से दिया हुआ कि बीच की दूरी क्या होगी, अब इस चीज को समझिएगा। दो तल अगर दिया हुआ रहेगा आपको जब भी, भी मान लीजिए, तो ऑलवेज दो तल मतलब क्या, वो पैरेलल ही रहेगा। तो अगर आप ध्यान से देखिए तो सबसे पहले आपको दिख रहा होगा कि दो पैरेलल तल क्या होता है, अगर P1 parallel रहेगा P2 के तो क्या रहेगा, मान लीजिए P1 का इक्वेशन आपके पास A1x B2y sorry B1y C1z plus D1 is equals to zero. दूसरा अगर P2 है जिसका मान लीजिए A2x plus B2y plus C2z plus D2 है। तो एक तो मैंने क्या बताया कि भैया जब भी आपको P1 P2 दोनों तल समानांतर रहेंगे तो ये वाला पार्ट यहां से यहां तक और यहां से यहां तक सेम रहता है, तो बिल्कुल सेम रहता है, ये होना भी चाहिए और होता भी है। या अदरवाइज अगर आपको इस तरह से बोलता है ना, तो जब P1 P2 parallel होते हैं ना, समानांतर होते हैं, तो एक चीज डायरेक्ट आप बोल सकते हैं। कभी कभी ये समान नहीं हो सकता, इसमें कॉमन लेना पड़े। जैसे यहां पे अगर आप टू कॉमन ले लीजिएगा ना, तो x plus four y sorry x plus two y minus two z plus five is equal to zero आ रहा है। तो अब इस टू को अगर आप यहां पे लेके चले आओगे तो अगेन आप देख सकते हैं कि अब बिल्कुल x plus two y minus two z, x plus two y minus two z, बस डिफर क्या कर रहा है, कांस्टेंट टर्म यहां पे वन है, यहां पे फाइव बाई टू आ गया। तो अब इस चीज को कैसे समझें, तो बिल्कुल कि प्लेन का देख के ही आपको पता चल जाएगा ये किसी न किसी के से मल्टीप्लाई किया होगा, तब भी वो समानांतर ही रहेगा। इस चीज को कैसे समझेंगे, तो यहां से कंडीशन याद रखो कि A one upon A two, B one upon B two और C one upon C two. कोई दो तल अगर समानांतर है ना, तो A one upon A two का ratio, B one upon B two का ratio, C one upon C two का रेशियो, ये आपका सेम रहेगा। तो अगर आप यहां पे डायरेक्ट देखते तो वन अपॉन टू, फिर two upon four, again one upon two आता, minus two upon minus four करते तब भी वन अपॉन टू आता, तो बिल्कुल ये चीज को होल्ड करता है। तो इस चीज को ध्यान रखिएगा कि अगर दो प्लेन आपस में पैरेलल हो जाए तो इस चीज को, और साथ ही साथ क्या ध्यान रखना है, लंब वाला तो आपको ध्यान ही है, क्या ध्यान है, तो अगर P1 perpendicular है P2 के तो A1 A2 B1 B2 C1 C2 ये जीरो हो जाता है। तो दोनों ही कंडीशन मैंने एक जगह लिख दिया हूं ताकि आपको याद रहे इस तरह से। तो अब अगर आप ध्यान से देखिए, जब दो तल के समानांतर के बीच का ही दूरी आप बताइएगा तो उस केस में क्या होता है ना, ये वाला। तो अब मैं यहां पे क्या करता हूं, थोड़ा सा चेंज कर रहा हूं कि अगर आपके पास कभी दूरी निकालना हो जाए तो यहां से जैसे टू कॉमन करके डी टू आप इस तरह से चेंज कर दिया, तो अब जो होगा ना वो क्या हो जाएगा कि अगर आपके पास P1 मान लीजिए A X plus B Y plus C Z plus D one equals to zero ले लिया आपने, क्योंकि अगर समानांतर होगा यहां से यहां तक वाला पार्ट तो सेम ही रहेगा, अगर नहीं भी रहा तो इस तरह से कॉमन लेके आप सेम बना दीजिएगा। मान लीजिए P2 क्या है, तो अगेन ये वाला पार्ट तो सेम ही रहेगा, बस डिफर क्या कर जाता है, तो कांस्टेंट टर्म। अब इस दोनों के बीच का दूरी जो डिस्टेंस आप बताइए वो क्या बताइएगा, D one minus D two divided by A square plus B square plus C square. तो यही आपका फार्मूला हो जाएगा कि दो प्लेन के बीच का, दो समानांतर प्लेन के बीच का दूरी। तो अब आप बताइए मुझे यहां से कि यहां से डिस्टेंस क्या आएगा। डी वन का काम कौन कर रहा है, वन कर रहा है। डी टू का काम कौन कर रहा है, फाइव बाई टू कर रहा है, तो माइनस फाइव बाई टू आ गया, डिवाइडेड बाय अंडर रूट। अब देखो सेम बनाओगे तभी तो, अब उसमें से कौन सा एबीसी आप लेते हैं अगर दोनों सेम नहीं रहता तो। तो ये चीज कि अगर सेम नहीं है ना तो पहले कॉमन रहा होगा, उस कॉमन लेको इस तरफ हटाइए, अब फिर डी जो होगा ना यहाँ फाइव नहीं लेंगे, फाइव बाई टू लेंगे। चलिए अब तो ये ए और बी सी दोनों में सेम आ गया, बिल्कुल होना भी चाहिए था। तो अब यहां से आप देख सकते हैं कि हमारे पास वन का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर अगेन माइनस टू का स्क्वायर। तो अब यहां से आप इसका वैल्यू तो निकाल ही लीजिएगा, तो ये कितना आ जाएगा, टू माइनस फाइव यानी कि माइनस थ्री बाई टू का मॉड यानी कि थ्री बाई टू आ जाएगा। यहां पे कितना आएगा, one plus four plus four यानी कि थ्री आ जाएगा सिंपली। तो इजिली आप देख सकते हैं कि हाफ आपका आंसर हो गया। तो ये सभी चीजों को ध्यान में रखते हुए जो मैंने आपको बताया हूं, थ्योरी को भी साथ करके, तो अगेन आपका आंसर गो करेक्ट हो जाएगा। समझ में आया कि नहीं आया? बिल्कुल समझ में आया सर। तो बिल्कुल इस थ्योरी को भी समझना है कि भैया जी जब आपका दो प्लेन आपस में परस्पर समानांतर होंगे तो ऑलवेज इसी सिर्फ डी वन डी टू का डिफरेंस होता है। अगर नहीं रहा, अगर मान लीजिए कॉमन जैसे यहाँ पे था तो पहले डी वन डी टू निकालिए, इसको सेम करके, तो कॉमन बिल्कुल बन रहा होगा क्योंकि ये चीज फॉलो करता है। चलिए नेक्स्ट आते हैं, किसी बिंदु से एक्स अक्ष की दूरी क्या होगी। अब आप याद कीजिए, मान लीजिए ये बिंदु इस तरह थ्री डी में दिया हुआ है कहीं पे, मान लीजिए ये दूरी, ये पॉइंट क्या है थ्री कॉमा फाइव। तो जब इसको आप एक्स एक्सिस यहां से दूरी डिस्टेंस ये फाइंड करना है तो इसका कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा। जैसे आप टू डी में ही समझिए कि टू डी में क्या होता था, मान लीजिए टू डी की बात करता हूं, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, टू कॉमा फाइव ले लिया आपने, मान लीजिए टू कॉमा फाइव आपके पास ये है, चलिए टू कॉमा थोड़ा सा ऊपर लेना पड़ेगा, मान लीजिए टू कॉमा फाइव ये ले लिया आपने। अब बोलेगा इस बिंदु से एक्स का डिस्टेंस, तो आप यहां से परपेंडिकुलर ड्रॉप करते हैं, ये डिस्टेंस कितना जो वाई होता है वही फाइव हो जाएगा। तो बिल्कुल इन थ्री डी, ये क्या है टू डी में, ये क्या है तो 3D। 3D में क्या होगा, तो अगर आप इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट देखिएगा तो टू कॉमा जीरो ही लिखते हैं ना, बताइए। अब डिस्टेंस फॉर्मूला भी जब यूज कीजिए टू माइनस टू जीरो हो जाएगा, जीरो माइनस फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव का अंडर रूट फाइव ही आ जाएगा, ऐसे भी देख सकते हैं। सिमिलर वे में 3D में थोड़ा सा विजुलाइज और करो भैया, ये चीज हमें पता, पता है। तो जब इस पॉइंट को एक्स एक्सिस पे लेके आओगे तो ये तो थ्री हो जाएगा, बाकी दोनों जीरो हो जाएंगे। अब डिस्टेंस तो बता ही दीजिएगा आप, अंडर रूट थ्री माइनस थ्री तो जीरो का स्क्वायर जीरो हो जाएगा, फिर five minus four minus four का फोर का स्क्वायर, फाइव माइनस जीरो यानी कि फाइव का स्क्वायर। तो अब आपको दिख रहा होगा कि ये तो सिक्सटीन प्लस ट्वेंटी फाइव ये कितना आता है, तो ये आपके पास अंडर रूट फोर्टी वन आ जाएगा। तो बस ऐसे ही सोचना था आपको। अगर आपको वाई एक्सिस करता तो यहाँ पे थ्री जीरो फाइव हो जाता, फिर उससे डिस्टेंस निकाले। 3D को बस थोड़ा सा विजुलाइज करने की कोशिश कीजिए 2D के साथ। चलिए नेक्स्ट, यदि रेखा दिस और तल इतना में स्थित है तो के का मान क्या होगा। अब देखो समझिएगा इस चीज को क्या बोला है कि एक तल है जिसका इक्वेशन दिया हुआ क्या है, तो two x minus four y plus z is equal to seven दिया हुआ है। अब बोला कि एक रेखा जो है ना वो इसी तल पे स्थित है। अब इसी तल में स्थित है मतलब क्या, इसी तल पे है तो मतलब x minus four y minus two divided by one और z minus k divided by two, तो k का मान क्या होगा बताइए। ये जो रेखा है वो किस पॉइंट से पास कर रहा है, फोर कॉमा टू कॉमा के से पास कर रहा है। तो जब रेखा पे वो पॉइंट कौन सा है, फोर कॉमा टू कॉमा के है, वो रेखा पे है और रेखा ऑलरेडी उस तल पे है, तो वो फोर कॉमा टू कॉमा के जो है वो इस प्लेन को भी संतुष्ट करेगा कि नहीं करेगा, बिल्कुल करेगा सर। तो बस वही चीज कर देना था कि ये जो फोर कॉमा टू कॉमा के है ना इसको संतुष्ट करेगा। तो यहां पे टू इंटू फोर हो जाएगा, माइनस फोर इंटू टू हो जाएगा और plus k is equal to seven बोल दीजिएगा। तो यहां से eight minus eight plus k equals to seven, तो यहां से के इक्वल्स टू बिल्कुल आपको सेवन ही आ रहा होगा। तो ख आंसर आपका बिल्कुल ट्रू है। तो जो मैंने बताया वही चीज आपको ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। एक रेखा किससे गुजरती है, तो टू माइनस वन कॉमा थ्री से गुजरती है एवं उसके दिक अनुपात। तो बिल्कुल आपको पता है कि x minus x one divided by a, y minus y one divided by b and z minus z one divided by c, यही आपका लाइन का इक्वेशन होता है। तो क्लियर वे में आपको क्या बोला, कौन सा पॉइंट से पास कर रहा है, तो x माइनस टू, दिक अनुपात क्या है, तो यही a का है, ये b है और ये c है। क्लियर है।
यहाँ पे, और यही आपके पास किसका काम कर रहा है, तो x one y one and z one का काम कर रहा है। तो बस इसमें पटक देना है, तो थ्री हो जाएगा। फिर दूसरा क्या हो जाएगा, तो y माइनस वाई वन यानी कि one y plus one by minus one हो जाएगा, और z minus three divided by two आ जाएगा। तो यही आपका क्या हो जाएगा, तो आंसर हो जाएगा। तो अगर आप देखिएगा तो बिल्कुल आपको दिख रहा होगा कि हमारे पास गो ऑप्शन बिल्कुल ट्रू है। तो ये जस्ट फार्मूला जब आपका एक बिंदु दे देगा और उसका दिक अनुपात दे देगा तो इस तरह से आपको इक्वेशन समीकरण उस रेखा का लिख देना था। चलिए, मूल बिंदु से किसी तल पर लंब की लंबाई एट है और लंब का दिक अनुपात 103 है, तो तल का समीकरण क्या होगा। सबसे पहले देखो तल का समीकरण क्या है, तो जनरल फॉर्म में a x plus b y plus c z plus d equals to zero होता है। यही ए बी सी तो दिक अनुपात कहलाता है, तो यहाँ पे यही ए बी सी का ही तो मान दिया हुआ है। ये आपके पास ए है, ये आपके पास बी है और ये आपके पास सी का काम कर रहा है। तो अब बताइए आप, तो एक्स हो जाएगा, तो वाई तो जीरो बात खत्म, थ्री जेड हो जाएगा plus d equals to zero हो जाएंगे, ये आ गया। अब डी को निकालने के लिए एक और रिलेशन दिया है कि आपको उस मूल बिंदु से उसके तल की लंबाई पर लंब की लंबाई ये है। तो अब अगर आप पास किसी पॉइंट कोई तल दिया हुआ है, किसी बिंदु मूल बिंदु यानी कि जीरो कमा जीरो से इसका डिस्टेंस, तो अभी जस्ट बताया आपको कि डी कैसे निकालते हैं, तो तल तो यही है। अच्छा डी वन मान लीजिए डी ऑलरेडी पहले है, तो डी वन इसको बोल देता है डिस्टेंस को। तो अब क्या रखते हैं, पहले उसको रख देते हैं इसमें, तो zero plus zero plus D का mod divided by under root में वन का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर। तो अब ये डी, डी कितना दिया हो, तो यही आपके पास दिया हुआ है ना एट, बिल्कुल। तो अब अगर आप यहां पे ध्यान से देखिएगा तो ये कितना आ गया नाइन प्लस वन यानी कि टेन, तो ten under root eight, sorry under root नहीं, ये under eight under root ten आ गया इज इक्वल्स टू यहां पे कितना आ गया तो डी आ गया। तो बिल्कुल डी का वैल्यू कितना आ गया, तो इस तरह से आप समझ सकते हैं। तो हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा बताइए। अच्छा डी का वैल्यू यहां से मॉडुलस में आया है ना डी, तो यहां से आप दोनों तरह से बोल सकते हैं कि डी इक्वल्स टू आप plus minus eight under root ten, बिल्कुल मॉडुलस, इसलिए निगेटिव पॉजिटिव दोनों कंसिडर। जब निगेटिव ले लीजिएगा तो वो पॉजिटिव उस तरफ जाके, तो इस तरह से आपका इक्वेशन क्या हो जाएगा, तो x plus three z is equals to eight root ten.
बस। तो इस तरह से आपका आंसर जो है वो सॉरी जेड वाला है, ये गो आंसर आपका ट्रू हो जाएगा। तो आपने समझ लिया किस तरह से निकालना है, बिल्कुल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। एक बिंदु इससे गुजरती हुई रेखा पर लंब तल का समीकरण क्या होगा? ओके, अच्छा तल का समीकरण आपको बताना है। वो तल क्या है ना, इस पे लंब है, ये लाइन उस पे लंब है। तो अब आप बताइए कि आपको पता है ना कि एक तल पे लंब का दिक अनुपात क्या होता है। तो अगर ये लाइन ही मान लीजिए इस पे लंब है तो यही लाइन ले लो, है ना। तो अगर इसका अगर x plus one by two y minus one by four is equals to z by one, ये अगर लंब है तो इसका जो दिक अनुपात होगा वही तो इस तल का भी दिक अनुपात हो जाएगा ना, क्योंकि ये रेखा जो है वो इस तल पे लंबवत है, है कि नहीं। तो अब ए बी सी का तो वैल्यू यहीं से मिल गया आपको, साथ ही साथ आपको क्या बोल रहा है, इस बिंदु से पास भी कर रहा है। तो अब आप यहां से two x plus four y plus z plus d equals to zero तो बोल ही दीजिएगा। साथ ही साथ ये किस बिंदु से पास कर, समझिएगा इस चीज को, मैंने क्या बोला कि ये तल और ये रेखा आपस में क्या है, लंबवत है। तो इस तल का इस रेखा का डायरेक्शन कोसाइन डायरेक्शन रेशियो यानी दिक अनुपात तो यही है टू फोर फोर वन। तो जो लंबवत है तो इसके लंब का ये जो प्लेन में जो आता है आपके पास equation a x plus b y plus c z plus d equals to zero, तो ए बी सी क्या होता है, इस तल पे जो लंबवत होता है उसी का तो डायरेक्शन रेशियो होता है, दिक अनुपात होता है। तो ये लाइन ऑलरेडी बोल रहा है कि लंबवत है, तो इसका जो डायरेक्शन रेशियो यानी कि दिक अनुपात होगा वही तो ये हो जाएगा। तो टू फोर जेड और डी निकालने के लिए अलग से हमें बोल रहा है कि वन कॉमा टू कॉमा थ्री से पास कर रहा है, तो बस इसको सेटिस्फाई कराइए तो टू हो जाएगा, ये एट हो जाएगा और ये आपका थ्री हो जाएगा plus d equals to zero. तो अब यहां से आपका कितना आ जाएगा, अच्छा ऐसे भी सोच लो, या फिर आप ऐसे बोल सकते हैं कि अगर वो पास कर रहा है तो जनरल इक्वेशन आप इस तरह से भी बता सकते हैं कि a into x minus x one plus b into y minus y one plus c into z minus z one is equals to zero. तो ए बी सी का तो मान निकल ही गया और x one y one z one का मान ऑलरेडी है ही। तो आप यहीं से देख सकते हैं कि x minus x one y minus y two y minus y one z minus z one और ये ए बी सी का मान दिया हुआ था, यही आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है? चलिए तो बस आराम से, अब डी ऑलरेडी आपके पास आ जाएगा, उसे डी यहां से निकालिएगा तब भी आएगा, इसको सॉल्व कीजिएगा यहां पे रख दीजिएगा तो वही आएगा, इसको सॉल्व डी यहां से निकाल के इसको यहाँ रख दो, है ना, ये कंप्लीट आ गया। इसमें थोड़ा सा अगेन देखिए two x four y z तो आएगा ही आएगा। फिर डी का वैल्यू यहाँ से minus two minus eight minus three, तो वही डी का वैल्यू इसको इस तरफ लेके चले वही आ रहा है। तो बिल्कुल इस फॉर्म में भी याद रख सकते हैं, इस फॉर्म से भी याद रख सकते हैं। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट, तलों दिस और दिस की कटान रेखा के दिक अनुपात क्या होगा। अब देखो दो तल, दो तल जब भी इंटरसेक्ट करता है ना तो वो एक लाइन पे इंटरसेक्ट करता है, एक सरल रेखा पे कटान होती है उसकी। उसी सरल रेखा का दिक अनुपात क्या होगा, तो हमें पता है सरल रेखा किस फॉर्म में होता है, तो x minus x one divide by a is equals to y minus y one divide by b is equals to z minus z one divide by c. तो उसी फॉर्म में आपको इसको लाना पड़ेगा। अगर आप ध्यान से देखिए तो three x plus two y minus z equals to five दिया हुआ है। दूसरा क्या है, तो x minus y plus two z is equals to three दिया हुआ है। तो यहां से y इक्वल्स टू आप क्या बोलिएगा कि भैया y इक्वल्स टू हमारे पास क्या आ चुका है कि x प्लस टू जेड आ चुका है। अगर आप यहां से y निकालिएगा तो क्या बोलिएगा, तो two y is equals to five plus z minus three x. तो y इक्वल्स टू क्या आ जाएगा, तो five plus z minus three x divided by two. अब इस दोनों को आप इक्वल कर दीजिए। जैसे आप इक्वल कीजिएगा तो x plus two z equals to इस तरफ क्या आएगा, तो five plus z minus three x by two, तो इधर टू से मल्टीप्लाई कर दिया। अब अगर आपको ध्यान से देखिएगा तो ये कितना आ रहा होगा, टू एक्स है कि नहीं, टू एक्स आ रहा है प्लस फोर जेड आ रहा है, और इस तरफ कितना आ गया, तो five plus z minus three x आ रहा है। क्लियर है, ओके। तो अब अगर आप ध्यान से देखिएगा तो इसमें हम लोग क्या करें, इसको इस तरफ लेके चले आओ तो फाइव एक्स हो जाएगा, इसको इस तरफ लेके चले जाओ तो फाइव माइनस थ्री जेड हो जाएगा। बहुत ही बढ़िया। इसको अगर आप ध्यान से देखिएगा तो माइनस थ्री अगर आपने कॉमन कर लिया तो ये क्या बनेगा, z minus five by three. बहुत ही बढ़िया। तो अब अगर आप ध्यान से देखिएगा तो अगेन आप इसको वहां पे सब्स्टिट्यूट कीजिएगा फिर y को टर्म में, तो इसी तरह से आप बता सकते हैं, है ना। थोड़ा लेंदी जा रहा है, आप खुद से ट्राई करना है। X और y z इस तरह से देखिएगा तो फिर आपका कंप्लीटली उसी फॉर्म में आ जाएगा। क्लियर है? तो आप खुद से ट्राई करना, इसमें कैलकुलेशन में जल्दी मैं फंस रहा हूं, आप आराम से, तरीका क्या है तो आप y को निकाल लीजिए, x को निकाल लीजिए, फिर z को निकाल लीजिए, सभी को इक्वल करके इस तरह से फिर उसी फॉर्म में आपका आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
तल दिस और दिस की कटान रेखा और मूल बिंदु से गुजरने वाले तल का समीकरण क्या होगा। तो सबसे पहले तो एक तो आप ये भी देख लीजिएगा कि जब भी आपको क्वेश्चन में दे दिया ना कि कटान रेखा, तो दो प्लेन जब भी इंटरसेक्ट करेगा और फिर उस प्लेन, उस कटान बिंदु से साथ ही साथ एक अलग बिंदु से पास करने वाला तल का समीकरण अगर आपको बताना है तो देखो तल इंटरसेक्ट कर रहा है तो P1 दिया हुआ है, ये ये आपके पास P1 दिया हुआ है प्लेन वन, ये आपके पास P2 दिया हुआ है। तो जब भी आपको दो प्लेन इंटरसेक्ट कर रहा होगा उस बिंदु से और साथ साथ एक अलग बिंदु से पास होने वाली तल का अगर समीकरण बोलेगा तो सीधा आप P1 plus lambda times P2 is equals to क्या कर लेना, जीरो। यही आपके पास अभिष्ट तल का समीकरण होगा। अब देखो तो P1 क्या बोलिएगा आप, तो x plus y plus z minus four plus lambda. अब again lambda lambda times P2, तो P2 क्या हो जाएगा, तो 5x minus two y plus z minus two is equals to zero. अब ये खासकर यही हो गया आपका इससे कि इसका कटान रेखा से चल रहा है। अब अगेन आप क्या बोले कि ये जो है वो किसको सेटिस्फाई करेगा, मूल बिंदु को, तो जीरो कमा जीरो कमा जीरो। जैसे इसको इसमें रखिएगा एक्स की जगह पे तो आपको लेमडा का मान आ जाएगा, और लेमडा का मान जैसे ही आ गया तो यहाँ पे रख दीजिए, तो फिर कंप्लीटली आपको इसी फॉर्म में एक इक्वेशन मिल जाएगा। तो तरीका क्या है, जैसे ही क्वेश्चन में बोला कि दो प्लेन दो तल इंटरसेक्ट कर रहा है तो आप P1 plus lambda times P2 कर लीजिए। फिर लेमडा को निकालने के लिए एक अलग से बोला और मूल बिंदु से गुजरने वाला, क्लियर है, तो मूल बिंदु से गुजरने वाला का समीकरण, तो मूल बिंदु को सेटिस्फाई करवा दिए तो लेमडा का मान आ जाएगा, लेमडा का मान अगेन रख दीजिए तो वो इसी फॉर्म में आपका आ जाएगा। तो इस तरह से ये आपके लिए होमवर्क है, आप जरूर इसको आगे कंटिन्यू करके इसको बस लेमडा जैसे जीरो रखिएगा लेमडा आएगा यहां से और ये प्लस होके बस रखना है आपको। चलिए बहुत ही बढ़िया। नेक्स्ट अगर बात करें, एक सरल रेखा जिसका अल्फा बीटा गामा से गुजरती है, मतलब बिंदु दे दिया, इसकी दिक कोजियाएं एल एम एन है, तो ये तो बस फार्मूला ही हो गया कि x minus alpha by L, y minus beta by m, z minus gamma by m, खो ऑप्शन आपका ट्रू हो जाएगा। तो ये जस्ट आपका फार्मूला ही रहे। जब भी आपको एक बिंदु दे देगा और उसका दिक कोजिया या दिक अनुपात दे देगा तो आप इस तरह से यूज कर लेना। दो समतल दिस और दिस के बीच की दूरी, अब वही चीज अगर आप ध्यान, दो समानांतर समतल होगा तभी बीच की दूरी होगी, तो बिल्कुल आप ध्यान से देखिएगा तो ये वाला पार्ट इसमें अगर आप टू कॉमन कर लीजिए तो ये क्या आएगा, two x plus three y plus four z is equals to twelve. तो अब यहां से आपके पास two x plus three y plus four z is equals to six आ रहा होगा, और ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट दोनों सेम है कि नहीं है। तो अब दो तल के बीच की समानांतर तल के बीच का डिस्टेंस तो आपको पता ही है कि किस तरह से हम लोग निकालते हैं।
ये डिस्टेंस, तो यही डिस्टेंस क्या होता है, तो D1 one minus D two divided by A का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर प्लस सी का स्क्वायर। लेकिन अभी जस्ट आप नहीं कर देना कि D1 इसको मान लेना D2 इसको, तो फिर गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि अब ये सिक्स हो चुका है, क्योंकि ए बी सी आपको सेम बनाना होगा, A X plus B Y plus C Z, ये पार्ट आपको सेम रखना होगा, तभी जाके आप डिस्टेंस निकाल सकते। चलिए अब D1 का काम कौन कर रहा है, तो फोर कर रहा है। D2 का काम कौन कर रहा है, तो सिक्स कर रहा है, divided by under root of two का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर एंड फोर का स्क्वायर। तो अब तो आप यहां पे टू आ जाएगा और यहां पे कितना आएगा, four, twenty plus twenty nine. एक सेकेंड, एक सेकेंड, टू का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर, फोर का स्क्वायर, तो ये कितना आ जाएगा, फोर, नाइन और सिक्सटीन। तो चलिए इसको रख देते हैं पहले, four plus nine plus sixteen, तो ये तो ट्वेंटी नाइन ही आ रहा है, है कि नहीं? बिल्कुल बिल्कुल घ ऑप्शन बिल्कुल है भी, टू बाई ट्वेंटी नाइन। तो इस तरह से आपका ये ऑप्शन ट्रू हो जाएगा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। तो ये क्वेश्चन काफी बार रिपीट कर रहा है, आप समझ सकते हैं इस तरह से। बस देखना ये है कि ये वाला सीधा आंख बंद करके फोर ट्वेल्व को उठा लीजिएगा, किसी एक का पहले वाला का उठा लीजिए फिर गलत हो जाएगा, इस चीज को ध्यान रखना है। परस्पर लंब है तो ये अब आप आराम से निकाल सकते हैं, समानांतर है या नहीं। समानांतर के लिए बस रेशियो सेम होना चाहिए। समानांतर के लिए क्या कीजिएगा कि टू अपॉन फाइव बिल्कुल समानांतर ही है, क्योंकि यहाँ पे माइनस वन है और ये आपके पास अगेन टू पॉइंट फाइव है, यहाँ पे आपके पास फोर है क्योंकि A one upon A two, B one upon B two और C one upon C two ये सेम होता है, तो फिर क्या बोलते हैं आप, समानांतर बोलते हैं। तो अब अगर आप ध्यान से देखिए तो यहाँ फोर है और यहाँ जेड में टेन है, तो अब आप देखिए क्या अनुपात आ रहा है, तो ये तो टू बाई फाइव ही है। यहाँ भी अगर देखिएगा, चलिए माइनस यहाँ भी लगा हुआ है, तो ये भी आपके पास टू बाई फाइव ही है बिल्कुल, और ये भी आपके पास टू बाई फाइव ही है, तो बिल्कुल ये आपका क्या है, तो समानांतर ही है। क्लियर है ना? तो ख ऑप्शन आपका ट्रू है। तो बिल्कुल इस चीज को भी आप यूज करके आराम से निकाल सकते हैं। चलिए उस तल का समीकरण जो बिंदु, अच्छा अगर आपके पास इंटरसेप्ट दे दिया है तो डायरेक्ट आप इसका कि अगर एक तल मान लीजिए इस तरह से दिया हुआ है, ये आपके पास पॉइंट क्या है तो ए ज़ीरो ज़ीरो, ये आपके पास ज़ीरो बी ज़ीरो और इसका क्या है तो ज़ीरो ज़ीरो सी, इस तरह से। क्यों? क्योंकि ये आपके पास एक्स एक्सिस है, ये आपके पास वाई एक्सिस है और ये आपके पास जेड एक्सिस है, इस तरह से देख सकते हैं बच्चों। अब अगर बच्चों आप देखो तो जब भी आपको ये क्या है, एक्स अंतखंड है, ये वाई अंतखंड है और ये जेड, तो जब भी आपको इस तरह से रहता है तो आप क्या बोल देते हैं कि x upon A plus Y upon B plus Z upon C equals to one. तो यही वो चीज यहाँ पे घ में आपको दिख रहा है। तो बिल्कुल जब भी आपको इस तरह से रहेगा सीधा आप आंसर बता दें। चलिए, दो तल आपस में लंब है तो अगेन आप वही चीज कि A one A two plus B one B two plus C one C two का मान क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये आपस में क्या है, लंब है, तो ये चीज को यूज करेगा। तो अब अगर आप ए वन ए टू कीजिएगा तो टू इंटू वन तो टू ही हो जाएगा, फिर माइनस फोर इंटू टू तो माइनस एट आ जाएगा, फिर थ्री इंटू लेमडा तो plus three lambda is equals to zero. अब यहां से minus six plus three lambda is equals to zero, तो three lambda is equals to six, तो lambda is equals to two आ जाएगा। तो इस तरह से आपका ख आंसर ट्रू हो जाएगा। तो बिल्कुल अगेन देख सकते हैं, बस फार्मूला बेस्ड आपका है, आराम से आपने समझ लिया है। अच्छा, रेखा का दिक अनुपात ये है तो दिक कोजिया आपको बताना है। तो वन अपॉन अंडर रूट में क्या कीजिएगा आप, वन का स्क्वायर थ्री का स्क्वायर प्लस फाइव का स्क्वायर, फिर थ्री में इसी का वन का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर प्लस फाइव का स्क्वायर, फिर फाइव में आप इसी का वन का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर प्लस फाइव का स्क्वायर। तो इस तरह से आपका आंसर क्या आ जाएगा, पच्चीस प्लस दस पैंतीस, तो यही ऑप्शन आपका ट्रू हो जाएगा। तो जब भी आपके पास दिक अनुपात है तो दिक कोजिया बनाने के लिए इसी का अंडर रूट स्क्वायर करके सम करके डिवाइड कर देना रहता है सभी में। चलिए, तल इतना के समांतर का समीकरण तो बहुत ही सिंपल है, ये यहां तक यहां तक तो सेम ही रहेगा। तो x minus two y plus three z plus five, तो ये तो रिजेक्ट हो गया, ये भी रिजेक्ट हो गया, ये बिल्कुल ये दोनों सेम ही है तो समानांतर तो बोल ही सकते हैं, ख ऑप्शन आपका ट्रू हो जाएगा। तो दिक कोजिया अभी जस्ट मैंने आपको बताया। वैसे अगर ये दिक कोजिया अच्छा है तो आराम से पहले आप क्या करो ना, देखिए इसमें सेम पहले क्या है, सभी को आप डिवाइड कर दीजिए। अगर पूरे को अगर आप टू से डिवाइड कर दीजिए तो ये क्या बनेगा, माइनस नाइन और सिक्स और माइनस टू। अब ये इसका आपका दिक अनुपात है तो अब यहां से इसके डिवाइड कर दीजिए तो minus nine upon under root of nine का स्क्वायर प्लस सिक्स का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर, तो सिक्स का स्क्वायर क्या हो जाएगा थर्टी सिक्स, टू का स्क्वायर फोर तो फोर्टी, नाइन का स्क्वायर तो एटी वन।
तो यहाँ से आपका 121 यानी कि अंडर अंडर रूट 121 का मान क्या हो जाएगा, तो 11 हो जाएगा। तो nine by eleven, six by eleven और माइनस टू बाई इलेवन, तो यही आपका दिक् कोज्या हो जाएगा। तो इस तरह से खो ऑप्शन नहीं होके आपके पास, क्योंकि हमारे पास माइनस माइनस, तो ये को ऑप्शन आपका यहाँ पे माइनस लगा हुआ है यहाँ पे, तो ये आंसर आपका ट्रू हो जाएगा। तो अगेन आप सिंपल बच्चों देख सकते हैं, बस उड़ाना है, बस मार्क्स आपका रखा हुआ है आराम से। वेक्टर 3D हो गया, मतलब समझिए 25 मार्क्स का तो यही रहेगा, समझ रहे हैं ना। चलिए परस्पर समानांतर होंगे। जब एक लाइन और एक तल परस्पर समानांतर हुआ, तो अब सोचिए एक तल आपके पास ये है और एक लाइन आपके पास ये है और ये आपके पास तल है, ये समानांतर होगा, इसका मतलब इसका जो दिक अनुपात और इसके जो नॉर्मल्स होंगे अविलंब, इस दोनों के बीच में 90 बनेगा। इसका नॉर्मल क्या है, उसका दिक अनुपात तो ए बी सी है, और इसका क्या है तो एल एम एन यही है, तो यही हो गया ना इसका दिक अनुपात दिक कोज्या। तो इसके बीच में 90 अगर बनेगा तो आप यही बोल दीजिएगा ना, कंडीशन क्या हो जाएगा कि A L plus B M plus C N. ये कंडीशन आपको याद रख लेना है कि जब जैसे ही बोलेगा कि एक लाइन और एक तल परस्पर समानांतर है तो L A M B N C का सम जीरो होगा। तो इस तरह से आप देख सकते हैं क्यों होगा, तो आपको बता दिया कि इसके अविलंब और इसके अविलंब का दिक अनुपात और इस लाइन का दिक अनुपात या दिक कोज्या के बीच में 90 बनेगा, तो वही चीज आपको फॉलो कर देना था कॉस वाला। तो इस तरह से आपके पास ख ऑप्शन ट्रू हो जाएगा। चलिए रेखा दिस का दिक अनुपात बोल दीजिएगा 372 है, तो ये ऑप्शन खो आपका ट्रू हो जाएगा, देख के यहाँ बता दीजिएगा। एल एम एन एक सरल रेखा की दिक कोज्या है तो L square M square N square का सम वन होता है, ये भी बहुत ही सिंपल है, याद रख सकते हैं आप। रेखा x minus one by L, y plus two by M, z minus four by N और दिस एक दूसरे के समानांतर होगी यदि। अब देखो लाइन में भी आपको याद रखना है एज ए नोट, क्या याद रखना है कि अगर x minus x one divided by a one, y minus y one divided by b one, z minus z one divided by c one, ये एल वन है। दूसरा एल टू ले लीजिए, मान लीजिए कि x minus x two divided by a two, y minus y two divided by b two, z minus z two divided by c two. अगर आपका अगर L1 पैरेलल समानांतर L2 है तो वही सेम चीज कि दिक अनुपात का रेशियो सेम होगा। तो A1 upon A2, B1 upon B2 and C1 upon C2, ये चीज क्या होगा, रेशियो सेम रहेगा। तो अब अगर आप इस चीज को ध्यान से समझ सकते हैं कि यहां पे क्या है तो L, यहां पे क्या है तो 2, यहां पे क्या है तो M, यहां पे क्या है तो 3, यहां पे क्या है तो N, यहां पे क्या है तो 6। अब आप इजीली देख सकते हैं ना कि अगर पूरे को यहां पे 6 से मल्टीप्लाई कर दें पूरे में तो ये क्या हो जाएगा, थ्री एल, यहां पे टू एम और ये तो गायब हो जाएगा सिक्स से सिक्स यानी कि एन। तो ये कंडीशन आपको मिल गया होगा और यही चीज आपका इस तरह से इसमें कौन सा दिख जाएगा आपको टू एल, ये बिल्कुल ख ऑप्शन आपको दिख रहा है कि यही लिखा हुआ है। तो बस ये चीज आपको ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट आते हैं। यदि सरल रेखा दिस और तल ये के बीच का कोण अगर 60 थीटा है, जहां साइन थीटा क्या होगा। ओके, उसके आगे पहले इस क्वेश्चन को हम लोग अभी आते हैं, पहले इस क्वेश्चन करते हैं। बिंदु से तल का लंब की लंबाई, तो वही हो गया, एक तल दिया हुआ है, अभी आप बता दिए थे आपको। इसका इक्वेशन क्या है, तो two x plus y minus two z plus one equals to zero. एक बिंदु क्या है तो zero comma minus one comma three, इससे इस तल का डिस्टेंस आपको बताना है। तो जस्ट ये पॉइंट रख दीजिएगा ना, जीरो यहां पे तो जीरो हो जाएगा, माइनस वन हो जाएगा, फिर थ्री रखिएगा तो माइनस सिक्स हो जाएगा और plus one divided by under root of two का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर प्लस माइनस टू का स्क्वायर, तो टू का स्क्वायर सेम ही रहेगा। तो अब इस चीज को आप समझ सकते हैं कि हमारे पास क्या आ जाएगा, तो सिक्स अपॉन ये वन से वन गायब हो जाएगा, यहाँ पे nine, four plus four plus one तो नाइन यानी कि थ्री आ जाएगा, तो यहाँ से टू आ जाएगा। तो बिल्कुल आप आसानी से टिक क्या कर दीजिएगा, तो घ ऑप्शन को टिक कर दीजिएगा। चलिए नेक्स्ट, किसी सरल रेखा का समीकरण ये, तो रेखा का दिक कोजिया क्या होगी, तो ये तो दिक अनुपात होगा, तो दिक अनुपात आप बोल सकते हैं क्या हो जाएगी, तो टू थ्री एंड फोर, तो दिक कोजिया क्या हो जाएगा, तो two upon under root of two का स्क्वायर, पहले ये आप निकाल लीजिए, टू का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर, तो ये कितना हो जाएगा, four plus nine plus sixteen, तो अंडर रूट ट्वेंटी नाइन, तो three upon under root of twenty nine and four upon under root of twenty nine. बस ये ऑप्शन आपको दिख गया होगा कि गो ऑप्शन बिल्कुल यही है। चलिए।
तो अब हम लोग उस क्वेश्चन पे पहले आ जाते हैं कि हमारा वो क्वेश्चन क्या था। बिल्कुल, अब अगर ध्यान से समझिएगा, एक चीज आप समझिए कि जब आपके पास एक तो आपने क्या देखा कि दो लाइन दे देगा, उस दो लाइन के बीच में आपको आ, उसका डिस्टेंस एंगल पूछेगा कोण, कि दो लाइन के बीच का कोण कितना है, तो वही A one A two B one B two plus C one C two divided by under root of A one square B one square C one square into under root. अगर आपका दो प्लेन तल दिया हुआ है तो उसके बीच का भी कोण निकाल सकते हैं। लेकिन अब अगर मान लीजिए एक तल दे दिया और एक लाइन दे दिया, ये क्या है तो तल है, ये क्या है तो एक लाइन है। तो अब अगेन आप देख सकते हैं ना कि यहां कुछ ना कुछ एंगल बनेगा, ध्यान से समझिए। तो एक लाइन और एक तल के बीच में समझ रहे हैं कुछ ना कुछ एंगल बनेगा, तो वही चीज दिया होता है, एक सरल रेखा दिया हुआ एक तल दिया हुआ, बीच का कोण अगर साइन थीटा है तो सबसे पहले आप समझिए कि इसका कैसे यूज करेंगे। तो एल का जो इक्वेशन है वो कैसा है, तो x प्लस वन, क्या मैं इन जनरल बात करता हूं, क्लियर है, इन जनरल, इन जनरल अगर मान लीजिए मैंने यहां पे कि x minus x one divided by a one ले लिया is equals to y minus y one divide by b one ले लिया और z minus z one divide by c one ले लिया, और इस प्लेन का इक्वेशन जो है ना simple a x plus b y plus c z plus d equals to zero ले लिया। चलिए, तो अब इसमें जो है ना इसके बीच का एंगल, वैसे ये ए बी सी क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, तो इसके अविलंब का दिक अनुपात ही है ना ये, बताइए ए बी सी। तो अगर आप ये वेक्टर और ये वेक्टर इस किसके अनु अनुदिश में है, तो A one B one C one इसका दिक अनुपात है, तो इसके बीच का एंगल तो आप निकाल ही सकते थे, दो वेक्टर के बीच में एक तरह समझ सकते हैं कॉस थीटा इक्वल्स टू होगा, लेकिन ये थीटा हमें बताना है, तो ये 90 जितना भी होगा 90 माइनस कर दीजिएगा ये एंगल मान लीजिए फाइव, तो 90 में से फाइव हटा दीजिएगा तो यही थीटा बन के आएगा ना, और 90 माइनस फाइव क्या हो जाएगा तो साइन थीटा ही आएगा, साइन फाइव होगा, समझ रहे हैं ना। तो डायरेक्ट आप फॉर्मूला याद रखना कि साइन थीटा इक्वल्स टू क्या होता है, तो वही A A one A A one B B one C C one divided by A square plus B square plus C square, फिर A one square plus B one square plus C one square. तो ये फॉर्मूला आप याद रखना, ये साइन थीटा बस लग जाता है कब, जब आपका एक लाइन रहे और एक तल रहे, उसके बीच का एंगल के लिए sine theta equals to A A one plus B B one plus C C one और divide by again A square B square C square का अंडर रूट और फिर A square A one square B one square C one square का अंडर रूट, इस तरह से। तो ये फार्मूला। तो अब आप इस क्वेश्चन को देखिए कि हमारे पास साइन थीटा का वैल्यू क्या आ जाएगा, वो तो दिया हुआ है लेकिन हमें लेमडा निकालना है। तो आप क्या कीजिएगा कि ए ए वन यानी कि वन इंटू टू प्लस फिर माइनस वन इंटू टू, तो माइनस वन इंटू टू, फिर क्या कीजिएगा तो रूट लेमडा इंटू टू, तो two into root lambda divided by under root of, ध्यान से समझिएगा, वन का स्क्वायर टू का स्क्वायर टू का स्क्वायर, तो वन का स्क्वायर टू का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर, फिर इंटू में टू का स्क्वायर वन का स्क्वायर अंडर रूट लेमडा का स्क्वायर, तो टू का स्क्वायर माइनस वन का square plus under root lambda का स्क्वायर। तो अब यहां से अब आपको समझ में आ गया होगा, चलिए मैं यहीं पे लिख लेता हूं, आराम से समझिएगा। तो साइन थीटा का मान तो वन अपॉन थ्री दिया हुआ है क्वेश्चन में, ऊपर में अगर देखिएगा तो टू, यहां से आपके पास माइनस टू और यहां से आपके पास टू रूट लेमडा। इसको अगर ध्यान से four plus four plus one nine, nine का अंडर रूट थ्री हो जाएगा। यहां पे देखो तो ये कितना आ जाएगा, under root one four plus one यानी कि फाइव प्लस लेमडा, तो यहां पे ये फाइव प्लस लेमडा, ये तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा, थ्री से थ्री को कैंसिल आउट कर दीजिएगा आप। तो अब फाइनली ये आपके पास यहां आ जाएगा under root five plus lambda, तो इसको जो है ना हम लोग यहां पे रख देते हैं, ये उस तरफ जाएगा तो क्या आएगा, तो under root of five plus lambda is equals to two root lambda, ये वाला ये तो कैंसिल आउट। अब यहां से आप लेमडा स्क्वायर जैसे ही कीजिएगा दोनों तरफ, तो five plus lambda is equals to four lambda आ जाएगा। अब यहां से आपको दिख गया कि लेमडा को इस तरफ लेके जाइएगा तो three lambda is equals to five, तो यहां से लेमडा इक्वल्स टू आपके पास आ जाएगा फाइव बाई थ्री। तो बस यही आंसर आपका हो जाएगा, फाइव बाई थ्री आपका ऑप्शन कॉस ट्रू हो जाएगा। तो इस तरह से ये फंडा यूज करना है, जब आपके पास एक सरल रेखा और एक तल रहेगा तो उसके बीच का एंगल जो ये आता है थीटा, इसको साइन थीटा के फॉर्म में लिया। क्यों? क्योंकि ये 90 माइनस ये एंगल कर दीजिएगा, हटा दीजिएगा, ये थीटा आप मान लो थोड़ी देर के लिए थीटा दे दीजिएगा, तो इसके लिए आप क्या बोलिएगा, ये जो थीटा डैश आएगा वो 90 माइनस थीटा ही हो जाएगा ना। तो जब इस दोनों के बीच का एंगल आप बोलिएगा ना कि 90 माइनस कॉस थीटा लीजिएगा, तो यहां से 90 माइनस थीटा वन, तो वही आपका साइन थीटा के फॉर्म में आ जाएगा। तो इस तरह से आप साइन थीटा डैश बोल दीजिए, जो भी बोलना है, है ना। चलिए बस साइन थीटा के फॉर्म में आपको याद रखना है। चलिए तो इस तरह से हम लोगों ने सारे क्वेश्चन डिस्कस कर लिया। यहाँ पे एक कोई क्वेश्चन यहाँ पे अगर छूटा हुआ हो तो कोई क्वेश्चन हम लोगों ने नहीं छोड़ा, है ना। एक स्टार्टिंग में एक क्वेश्चन दिया था कि आपको ये क्वेश्चन हमें करना होगा कुछ देर बाद, चलिए अब उसको भी हम लोग कर लेते हैं फटाफट। तो इस तरह से आपने देखा कि किस तरह से हम लोगों ने सारे क्वेश्चन जो है ना यहाँ पे, हाँ ये क्वेश्चन मूल बिंदु से तल इस पे डाले गए लंब के पाद का नियामक क्या होगा, इस चीज को भी समझ लेते हैं कि देखो इसमें कहता क्या है। अगर आप ध्यान से देखिए तो ये जो है आपका, समझिएगा इस चीज को, मान लीजिए कोई तल है आपके लिए, है ना, ये तल है, मान लीजिए कोई बिंदु यहां पे है पी, अल्फा बीटा गामा, तो इससे जो चरण बिंदु, इसी को चरण पाद या पाद जो भी बोलेगा, लंब का पाद है ना, फुट ऑफ परपेंडिकुलर भी बोला जाता है। मान लीजिए इसको एक्स वाई जेड बोल दिया या X one Y one Z one ले लिया। तो अब ये पॉइंट आपको बताना होगा कब, जब इसका इक्वेशन आपको दिया हुआ रहेगा। मान लीजिए थोड़ी देर के लिए A X plus B Y plus C Z is equals to या plus D is equals to zero. समझिएगा, एक तल का समीकरण दिया हुआ है, एक बिंदु दिया हुआ है, और उससे जो आप लंब डाल रहे हैं तो लंब का पाद क्या होगा, इस प्लेन पे आएगा, उसकी नियामक आपको बताना रहेगा। तो डायरेक्ट फार्मूला याद रखना, क्या याद रखना कि जो आपका ये x1 है तो x1 minus alpha divided by ये a, फिर y1 माइनस बीटा, बीटा क्या है तो एक बिंदु तो दिया हुआ रहेगा ऑलवेज, और डिवाइडेड बाय b इस तल का ये वाला, फिर z1, z1 तो आपको निकालना ही है, minus gamma divided by c is equal to minus times of a alpha plus b beta plus c gamma plus d. चलिए इसको मैं यहां पे लिख देता हूं। चलिए तो minus of a alpha b beta plus c gamma plus D divided by A square plus B square plus C square. देखो कहता क्या है, तो पहले तो जो आपका ये चरण पाद निकालना है ना, तो x1 माइनस ये जो पहला वाला का x का था डिवाइड बाय a, फिर y के लिए, अब यहां से जो है ना आराम से अगर आप ध्यान से देखिए तो यहां पे हमारा काम कौन कर रहा है, तो अल्फा तो यहां पे इक्विवेलेंट टू 0 कमा 0 कमा 0 है, क्योंकि मूल बिंदु से ही बोला है। समीकरण क्या है, तो समीकरण भी इजी से आपके पास दिया हुआ है, क्या है, तो three x plus four y minus five z is equals to twenty five. बहुत ही बढ़िया। तो ट्वेंटी फाइव को इस तरफ ले आइएगा, इज इक्वल्स टू जीरो बोल दीजिएगा। तो ए बी सी का वैल्यू पता चल रहा है। तो बस अब आपको यहां से अगर देखिएगा तो क्या बोलिएगा आप इस चीज को समझिए। तो x1, तो x1 तो निकालना ही आपको, अल्फा जीरो हो गया, डिवाइड बाय ए थ्री आ गया, is equals to y one तो आपको निकालना ही है, बीटा जीरो अगेन, और बी, बीटा कुछ भी रह सकता है, अल्फा बीटा गामा जो भी पॉइंट वन टू थ्री भी बोल सकता है। बी का काम कौन कर देगा तो फोर। फिर जेड वन तो आपको निकालना ही, गामा अगेन जीरो है, और सी का काम कौन कर रहा है तो minus five is equals to minus times, बस अल्फा बीटा गामा रख देना है इस प्लेन में, समझ रहे हैं। तो जीरो कमा जीरो तो रखिएगा तो माइनस ट्वेंटी फाइव ही आएगा, पहले से एक और माइनस लगा हुआ है इस इक्वेशन में, तो minus twenty five divided by a square b square c square, under root में नहीं है, बाहर है, a square b square c square, three का स्क्वायर फोर का स्क्वायर एंड ये ट्वेंटी फाइव हो जाएगा माइनस फाइव का स्क्वायर बस। तो अब अगर आप यहां से देखिएगा तो ये वैल्यू कितना आ रहा है, तो ट्वेंटी फाइव डिवाइडेड बाई ये भी ट्वेंटी फाइव यानी कि फिफ्टी, यानी कि ये हाफ आ गया, इधर वाला पार्ट हाफ आ गया। तो अब जब इसको और इसको पकड़िएगा आप तो x1 क्या आ जाएगा, थ्री बाई टू आएगा कि नहीं आएगा, बिल्कुल आएगा। तो यहां से x1 क्या आएगा, पहले तो जीरो ये है ना, तो x1 three by two फिर ये जाता, लेकिन यहां चूंकि जीरो है तो आपके पास इजिली दिख रहा हो कि x1 आपके पास थ्री बाई टू आ जाता। जब इसको पकड़िएगा तो ये क्या हो जाएगा, y one four by two यानी कि टू हो जाता। फिर z1 के लिए करते तो माइनस फाइव बाई टू, तो माइनस फाइव बाई टू। तो बस ये फॉर्मूला जो है ना, इसको आपको ध्यान रखना है, समझ में आया कि नहीं आया। तो इसी से आपके पास ये ऑप्शन आपका ट्रू हो जाएगा कि जब भी आपको कोई बिंदु दिया हुआ रहेगा और ये चरण पाद आपको या चरण बिंदु बोलेगा निकालो, तो इसको x one y one z one मान लिया, अल्फा बीटा गामा दो दिया हुआ रहेगा, एबीसी जो प्लेन दिया हुआ तल का उसमें एबीसी आपको दिख ही रहा है। अच्छा, साथ ही साथ मान लीजिए कभी कभी आपको ये भी दे सकता है कि एक बिंदु दे दिया, एक तल दे दिया, इसका प्रतिबिंब बोला कि इसके सापेक्ष में बताइए, तो ये कभी नीचे आएगा मान लीजिए यहां पे पी डैश, तो उस केस में बस यही सेम चीज, ये x one y one z one इसको बोल दीजिए, ये बिंदु आपको निकालना रहेगा उस केस में। आप बस यहां पे माइनस, इसी का डबल दिख रहा होगा तो यहां पे टू से माइनस टू से मल्टीप्लाई कर देते, बाकी सेम चीज रहता है। तो इस चीज को भी समझिएगा कि अगर एक बिंदु दे दिया, एक तल को मिरर इमेज मान के इसका इमेज बताने के लिए बोलेगा पी डैश, तो अब इस बार इसको x one y one z one मान लेना, सेम ये पार्ट रहेगा, बस यहां पे माइनस वन है ना, ये माइनस टू हो जाएगा। यहां पे सिंपली माइनस वन है, इसको आप लिख लेना अपने मन से, क्योंकि मैं यहां पे फिर पेज नहीं है, तो इस चीज को भी ध्यान दे सकते हैं आप। चलिए, तो वो भी अगर आपसे पूछता है तो आप आराम से बता दीजिएगा। चलिए, तो इस तरह से हम लोगों ने सारे क्वेश्चन यहाँ पे कर लिया है।
तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि अगर आप इस तरह की चीज़ों को ध्यान से देखे होंगे, जितने भी कंसेप्ट था मैंने उसको वहाँ पे काफ़ी ब्रीफली आपको बता दिया हूँ कि कब कहाँ पे एंगल कोण क्या, दिक कोजिया दिक अनुपात क्या है। तो इस तरह से आप ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को बिल्कुल हैंडल कर लीजिएगा। सब्जेक्टिव भी आप देख सकते हैं कि इसी को जस्ट सब्जेक्टिव में भी पूछ देता है तो वहां भी आप बना सकते हैं। समय कम है इसलिए हम लोग सिर्फ सब्जेक्ट ऑब्जेक्टिव को ही यहाँ पे हैंडल किया है, लेकिन थ्योरी ऑलमोस्ट सभी के सभी डिस्कस हो गए, जितने भी यहाँ पे इस अध्याय के थ्योरी होते सभी डिस्कस हो गए। तो सभी चीज इसी स्लाइड में आपका वेक्टर 3D से बहुत ही क्वेश्चन आएंगे आपके पास। अगर ऑब्जेक्टिव को सिर्फ लीजिएगा तो कम से कम आपके पास 20 के आसपास रहेगा, 18 से 20 के आसपास सिर्फ और सिर्फ रहेगा। तो इसलिए आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट ये अध्याय था। तो I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा। अच्छे से इसका प्रैक्टिस कर लीजिए, प्रोसेस समझ लीजिए किस तरह से, आराम से ध्यान से समझिएगा सब चीज काफी अच्छे से समझ में आएगा। क्लियर है? तो फिर मिलते हैं। अब हम लोगों का बस दो ही अध्याय बचा है, रैखिक प्रक्रम और प्रायिकता। तो उसको भी हम लोग बिफोर एग्जाम कंप्लीट करेंगे, काफी अच्छे से कंप्लीट करेंगे। चलिए तो इसको यहीं पे एंड करते हैं और फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट अध्याय में। Bye bye, take care, thank you.